रादा हरे रादा आज बड़े ची खबर लायों सुनोगी तो मूँ चुम्लोगी जिल्दी बताईए तो फिर बात पक्की अरे इसकी दफ्तर की तरफ से तीन साल की ट्रेनिंग के लिए लंडन जाने का चांस मिलाया और वापस आके तरक्की और फिर पोस्टिंग वे बड़े शहर में चलो अरे क्या वात है क्या हुआ आप इसे अच्छे खबर कहते हैं अरे दफ्तर में मिस्रा तिवारी सुब्रमानियम सब इस ट्रेनिंग के लिए मख्यों की तरा मंडला रहे थे और श्रीक किशिन कुमार शुकला की काबले थे और तुम कहती हो बस बस मैं जानती हूँ आप मु तो ठीक मैं कल जाकर कह दूँगा कि दो टके की तरक्की के लिए मैं अपनी बीवी की उदास ही परदाशनी कर सकते हूँ बस तो फिर लोग आपको बीवी का हुलाम कहेंगे हां कहने दो वो तुम है मैं मजाग कर रही थी मजाग कर रही थी तो घर दो यह तरक्की आपको बहुत मुबारक हूँ यह हूँ आगे कुछ मत को चुप चाप सुनो रुपभी प्रोग्राम यह है कि अगले मेने की पहली तारिक को हम लोग बॉंबे चलेंगे वहां समय लंडन चला जाओंगा और तुम दस-माइच दिन पमी और अजीत के साथ रह कर वापस चले जाना वापस अकर गाउं चले जाना अपने माइच अठरो ठरो ठरो लाओ हम अपनी शशी के साथ खेलेंगे बाद में पहले आप चलकर अजीब भाईया को फोन कर दीजे वह बहुत खुश हो जाएंगे कि हम लोग बंबे आरे हलो अरे पही कौन बोल रहा है अजीब उलू के पठे हो जी तुम तुम ने किया या हमने तू दस की दिना गल करनीया पाई समझ गया अरे जिस उलू से बात करना चाहता हूं वो तुम हो तू है उजयन तो बोल रहा है पमी ओ पमी हां ओ किशन तू जिंदा है नहीं नहीं मैं तो मर चुका हूं यह मेरा भूत बोल रहा है और डूमर कदी ना कोई चिठी ना कोई टेलीफोन मैं बंबे आ रहा हूं जीत मुझे तीन साल की ट्रेइनिंग के लिए लंडन जाने का चांस मिल रहा है लंडन और पहली तारी को मैं रादा और शशी के साथ बंबे पहूंचूंगा और आठ तारी को मेरी इमा से फ्लाइट है पमी ओ परमेंदर किते मर्गी है भगवान ओ हो की दंड पाय हो सारी स आठ वसाइटी सरते चुके हो तुस्य होले नहीं बोल सकते की कम है उन्दसो किशन दा फोन है किशन दा किशन के ला किशन वाला मेरे कॉलई दा दोस्त वीरा हा उसने लंडन जाना है वो बंबरी आ रहा है किशन किस गाड़ी से आने का इराद है भाई मेंनों भी गलकरन द अब आपना मुँ बंद कर और मेरी बात सुन खबरदार जो बीज में बोला तो बंबई पहुचकर कोई होटल बाजी नहीं होगी आज कल होटल बहुत महेंगे हो गये हैं भावी चुपकर पूरी बात सुन फिर बोलना चलते वक्ट टेलीफोन करने के भरोसे मत रहना दो द दिखाऊंगी समझा भावी अब बोलूँ खामखा टेलीफोन का बिल बढ़ाएगा बात पूरी हो चुकी है मैं फोन बंद करती हूँ हां अरे मुझे तो बात करने दे कमाल है अपनी बात के बीच में किसी को बोलने नहीं देती दूसरे की बात पूरी नहीं होने देती मु आगा है दोनों को मिलने बाभूजी मेरा कोई दूर का भी रिष्टेदर होता तो मेरा अधा को वहाँ छोड़ जाता मगर आप तो जानते हैं मेरा आप लोगों को सवाई इस दुनिया में कोई है ही नहीं सुन रही हो राजा की मा हमारी बेटी को हमारे ही घर में छोड़ने है ऐसी बात कहे कर तुम नहीं हम दोनों का दिल दुखा रहा है और यह भी कोई कहने की बाते बेटा मैं से भूलो गए माजी मेरा कहने का यह मतलब नहीं था ठीक है ठीक है भूल जाए श्रीमान बहुत दिनों बाद बिटिया के हाथ हो का खाना बहुत मजा आप बाबुज बिटी मेरे लिए दर शक्कर कम हमारी गुडिया कितनी प्यारी है दिल्कुल अपनी राखा पर गई है मैं सोच रहा था जब मैं लंडन से वापस आओंगा तो मेरी शशी कितनी बड़ी होगी होगी मैं भी तो यही कह रही हूँ जब तुम वापस आओगे नो बेटा तो यह दोर के तुम्हारा शागत करेगी हाँ माजी मैं तो पहचान भी नी पाऊंगा अपनी गुडिया को राख सब आगे तुम्हे कुछ नहीं है रही है तुम्हे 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 तुम्ह कर्दाइम्ग है तो सिहा आधान, दो है इंधान, आईधान, आईधान, आजएओा एंधान, लगज दो अभूगा है, तो अर भी लगा है, तो को कि अजए दो मैं दो दो पलगा है, बादान, बहुड़ा है। ुप शो जो झाल प्मछाब तुए, लग तुटनी फिरा भाहादी नुटने उना मुझादा लगल, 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 लिटने और लो तौने नुटनी, नफ जुटनी नुटनी कि लुड़त आ जो ठुड़त आ जो नपाई टॉट है कि लेड़त दो जड़त दो कि अगर लाट जड़त लुड़त लेड़त लुड़त दुड़त कि आ पार करता दो हुआ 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 है हुआ हुआ है अच्छा या प्रोग्राम क्या तेरा यार प्रोग्राम तो मेरा हिंदुस्तान पहुचने से पहले फिक्स हो गया था नहीं भावी यही ट्रेजडी है कली से मुझे चार्ज लेना है और चार्चे में तर छुट्टी भी नहीं मिलेगी वैसे अच्छी बात है आराम से फ्लैट ढूंदूगा और बात में उन्हें जाकर ले आऊँगा अच्छी ले फ्लैट गल करता मेरा घर तेरा नहीं है यार मैं तो भी बात ही कर रहा हूं मैंने कौन जा फ्लैट ढूंद लिया है वैसे भावी मैंने शेशी की नाना को चिठी लिखकर अपने प्रोग्राम के इतला दे दी है अच्छा लो नाना पापा को चिठी लिखो अरे नाना को पढ़ने दे ना ओहो पढ़ाई तो होती रहेगी हम पहले इसके पापा को चिठी लिखते हैं बताओ क्या लिखें बेटे लिखो कि अब मैं बड़ी हो गई हूँ और क्या नानी? और बेता लिखवाओ कि पापा तुम इतने बरसों के बाद लंडन से आए हमसे मिलने क्यों नहीं आए? लिखो नाना तुम हमें मिलने क्यों नहीं आए? और क्या लिखो? और क्या नानी? और? और क्या लिखाएं तुम भी तो कुछ सोचे ना सब नानी बताएगी ये ले पूरे पांच हजार हैं जिस दम जनानी ने पैसे लेने हो बड़िया मिठिया करना कर दी है वैसे सारा दिन लड़ दी रहें दी है अरे ये तो किशन दे ससूटा खाते हैं क्या बात है भावी आज बड़ी शांती है अरे चुप करके बैठ यार आग न लगा मुझे शांती से नाश्ता करने दे अच्छा ये ले तेरा खत मैं नाश्ता बना कर लाती हूँ हां जब तक तु ये लसी पी ले रजनी क्या लिखा तेरे सूसर जी ने लिखा है कि शेशी बड़ी हो गई है उसकी पढ़ाई शुरू करने का वक्त आ गया है उसे ले जाने के लिए लिखा है तूने भी तो हद कर दी वीरा तेन सारे तेन साल से उसे भूलाए बैठा है भूला नहीं भावी कोई धंग का घर भी तो मिले अरे पागल तेरे जैसा छे फुट का बंदा इस घर में समा सकता है तो उस चोटी बच्ची के आने से घर छोड़ा जागा है समझने की कोशिश कर जीत मेरा इरादा है कि शशी के साथ उसके नाना नानी को भी यहां ले आओं तो ले आना उन्हें भी किसने मना किया है नहीं यह बात नहीं है भावी तुम्ही समझाओ न इसे ठीकी तो कह रहे हैं ले आना लो अरे जीत वो तेरा दो स्टेट एजिंट क्या नाम थे उसका उसने फोन ही नहीं किया आज थे मैं इस मामले में नहीं पढ़ना चाहता और सुले अगर तुने घर वर लेने का चकर चलाया तो ना तो मैं तेरे साथ घर देखने जाऊंगा ना मुझे इस मामले में कुई बात पूछना और सुन तूने फिर इस टॉपिक में बात की तो तो क्या तो मैं तेरी तांग भी तोड़ सकता हूँ लो छूट गई भावी क्या नम दा उस एजिंट का मुझे नहीं मालूम आज सुबा से बर्तन तोड़ने पर दूली है आज सारे किचन के बर्तन तोड़के लिए रहेगी हाँ आज अउज़ा फोन करता हूँ अहुज़ा स्टेट एजेंट्स अहुज़ा साब मैं अजीज सिंग चड़ा के यहां से बोल रहा हूँ आप से फ्लैट के लिए कहा था आप किचन को शुकला बोल रहे हैं क्या जी हाँ जी हाँ तो लिखिए धरी राम महल 63 TPS खाग कौन है जी मैं मैं फ्लैक ले आया हूँ सुना है आपके यह एक करक सुना है आपने शादी होगई आपकी शादी लगता है खोल कर समझाना पड़े गा वहाम बड़ा मानने वाली बात नहीं हर आने वाले से पुचा जाताए बतला यह Gotta ूथा नहीं बीवी तो में बीवी नहीं तो मगर दे कैसे काम चलेगा इसला आपको नहीं को सकता है वो यह हो कि हमारे जीजाजी ये फ्लैट सिर्फ शादी शुदा को देना चाहते हैं चाहे लड़का हो या लड़की हो वैसे एक तरह से मैं शादी शुदा हूँ लेकिन इस वक्त अब कह रहे हैं कि एक तरह से मैं शादी शुदा हूँ अभी कह रहे हैं कि मेरी बीवी नहीं देखिए दरसल बात ये है कि मैं देखिए दरसल बात ये भी है कि मैं अपने जीजाजी का साला हूँ और बहुत समझदार हूँ और समझदार को इशारा काभी होता है और मैं समझ गया क्या समझ गया आप मैं यह समझ गया कि आप बड़े शियाने हैं नहीं समझे समझाता हूँ बबसाब यह एड्रेस यह है जाए तरह देखना मकान चाहिए आपको हाँ हाँ बबसाब मेरी बीवी को चाहिए आप धनी है आपकी शाडी हो गया क्या पुछा आपब में जी मैंने पुछा आपके पती है या नहीं? क्या पुछता है मेरे कुछो? अर वही आपकी या आपकी? जी मैंने यह मकान का मालिक पुछता है उधर वैसे मैं भी यह मकान लेने आया था क्योंकि मेरी बीवी नहीं है उसने मुझे मकान नहीं मिला सरम नहीं आता, छोक्रीलों के साथ ऐसा बात करता है, चलो बीबी चलो, धनीलों का सकल ऐसा होता है ये मकान लेने वाले इत्मिनान से बूचे भी नहीं काली करने देते हैं मुझे लगता हूँ श्यान अभी तक गया नहीं, फिर एक राई मारने आया तू ठेह जीए, मैं शादी शुदा कहारे को अंडरग्राउंड करके आता हूँ, अभी आया मैं आपका पुष्टा पिष्टा हूँ, ये बजरंग बली नमस्ते नमस्ते, कहिए क्या बात है तुनाय आपका उपर का माला खाली है एला माला, हाँ खाली है शादी होगे तुमारी? शादी? नहीं तो अरे शादी हुई तो यह का करने आयो तुमको माले मुलना चाहिए कि धनिराम का पॉकार हाा, मालूम है मालूम है मेरे लिए नहीं मेरे बभी के लिए, इनको घंद appropriate तुप क्या लखतेयों उन्की नौक्रानी आप कहिए आप कमारी हैं ये शादी सुधा साधी सुधा है तुम के बीचों मोलते हो मेरा बीबी को साधी मालूम है सुधा सुधा नहीं मालूम इसलिएständ बोली इसका घरवाला है क्यों जी आपका घरवाला है ना जी तो ऐसा कही है न अब तरह ध्यान से सुन लीजिए पांच हजार रुप्य और एक हजार रुपया चालू बहिने का किराया हाँ ठीक है तो ने कालो एडवांस तीन सो अब जब चाहो छे जार रुपय लेकर चली आओ यह तीन सो अरी तुम्ही दलाली है और एक बात को और खाल रखिएगा अगर अपने पती को लेकर नहीं आई तो यह मकान नहीं मिलेगा हाँ अच्छा लोस्ते हैं सेर्जी एक बात पूछो पूछो यह आधिकाली आधिससे तुम को इससे क्या तुम छेजार में लेकर आऊ चलो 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 जोड़ जी में आते हैं बक्तितियो अरे बीबी काय को घबराता कुछ नहीं हुआ तो हम दारी मुची लगा लेगा पर यह मकान तो जुरू लेने का नहीं तो तुम्हारा मामा हम डोनों को पिका देगा चलो चलो अने क्या सुच रही बीबी तुम इथरा बीबी वो आदम है नOU, अच्छा लगता है, हमारा काम आसकता है, बहुत अच्छा रहीगा समझजा नहीं- यह नहीं और लोत नहीं हो कॉत NES-जाना क्या व क्या हो गया- तुम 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 रहके माफ करना बाबुसाहब हम अपको गलत समझा नहीं कोई बात नहीं वो पागल बुड़्डा है ना वो सिर्फ शादिश्टा लोगों को मकान देता है मालूम है तो आपको भी मकान नहीं मिला और इन्हें? पर मिल सकता बाबु साब सिर्फ आपका मदद का जुरूरत है मेरी मदद की मैं का कर सकता हूँ हाँ बाबु साब आप आपका साधी नहीं हुआ और हमारा बीदी का साधी नहीं हुआ इधर अकेले में आओ हम सब समझाता है अकेले में की जो कहना यहीं को अरे बाबु साब पब्लिक इधर कितना है आव ना बाबु साव आरे बाबा, तुम दोनों को सची मुची मरजुरू नहीं बनने का खाली नातर करने का, वो बुड़े को बताने के वासते माफ केजिए, मकान मुझे जरूर चाहिए लेकिन इतनी जरूरत नहीं है जो मैं इस चक्र में पढ़ूँ बिलकुल ठीक हा आपने, इसका क्या मदलब होता है ये समझती नहीं है एक बार ये जूटी बात मशूर हो जाए, तो जानती कितनी बड़ी मुसीबट खड़ी हो सकती है लेकिन बीबी, तुमको इधर बंबे में जानता है कौन है हरे इने नहीं जानते हूं, मुझे तो लोग जानते हैं, मैं या सर्विस में हूँ इसकी तरफ से मैं आपसे माफी मांगते हूं किशन बाबू ओ, क्या माफी मांगने का? चुप कर लाजो, किसी अंजान शरीफ आदमी से ऐसी बातिं की जाती है लो और समझा, सरीफ लोग से ही ऐसा बात करना चाहिए, कोई लुच्चा लफंगा से नहीं बैच जा बाबू, बीबी बैच जा, अरे बैच जा ओना बाबू साब देखो बाबू साब, ये मकान हमारे लिए जिन्दिगी है, नहीं मिला तो मौत ऐसा मुश्किल में, अगर आप मदद नहीं करेगा, फिर कौन जाने हमारा क्या होगा क्या ये सच कह रही है मिसकोपिका मुसीबत तो है हमारे सर पे सिर्फ चांचे महने का ही तो बात है, फिर बीबी का गाने का चानस लगने का ही देर है, बस तो क्या आप जी शौक है गाने का, टीवी और फिल्में गाने की आर्दू लेकर अपनी खिसमत आजमाने बंबई चली आई अगर चानस जल्दी मिल गया तो पात्षे महने के पहले छोड़ देगा अच्छा भई, मगर ये तो बताओ मुझे करना क्या होगा बाबसाब आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, सब कुछ हम करेगा आईए, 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 देखिए, बंबई में तो बड़ा फ्लेग, और इसने कमके राय में मिलना बड़ा चमतकार है, अरे ये तो आप दोनों मिया बीवी किसमत है किसमत का बात करो, मिया बीवी का बात मत करो नाल जू मेरा मतलर है, कहां तोने किसमत की वज़ए से, ये चार मेहने से खाली पड़ा है यहां रटवए आए, कमारे आए, लबे-लबे किराय से जेने वाले आए, लबे-लबे टेपोरित देने वाले लेकिन धरी राम पैसे के लाजची नहीं है और दिल के बड़ा साफ है इतना सामान इतना वड़ा मकान और पर साथ में टेलीफोन टेलीफोन? टेलीफोन के दर है? टेलीफोन दीची है ना उसकी बड़ी फसलिटी है और पर किराए 1,000 रुपे आप लाराजी मैंने सुना था पहले किराएदार से 800 रुपे किराए लेते थे? आट रुप? अरे मैंने देहजिय ने कहा होगा? तेहजिय? वह मैंने पीजी का भाई, मेरा साला इस साले को नुची आगे देह लूँगा यह रा इक किचन और यह बेटरूम अब ज़नो ज़नो ज़ यह मेरा इस देहा है यह मिया बीजी का असली बेटरूम, डबल बेट, अरे घृद्डर ए गद्डे शलो-बिलो, अज अबी क्या देखा है अज अब है फ्लेट का असली रशार्त तो इदर है, अजय अजय थंडी-थंडी हवा है अज यह तैले शाम को यह मैं मिया बीजी तो साइज इनकी थकान दूर हो जाएगी, बड़ी रुमेंटिक थका है, आलो ये चली, देख लिए आप ले, आई, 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 किशन बाबू, रुमेंच जिंदगी कार सबसे बड़ा टॉनिक है, अब रिटर देखो, पैसे बरस का हूँ, लेकिन लगता हूँ, अब आई, आई, लगता हूँ, मेरी सेथ का राज है, अंडरग्राउंड, मेरी चौतीबी, उमर्च बीस साल, आई, क्या खिद्मत करती है मेरी, अरे मैं तो बड़े फखर से, अपने आपको, हैपली मैंट कपल कहता हूँ, जैसे आप दो लो, लाला जी, हम लोग बहुत थ लग गए हैं थोड़ा हाँ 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 समझी है समझी है अब आप लोग आराम जीजिए हाँ डबल बेज चलिए इस समस्या से तो पार हुए देखे वो बेडरूम आप ले लीजिए बड़ा वाला कमरा मैं ले लेते हूं लाजो यहीं कहीं डॉन रॉम में सो जाएगी हाँ अब अब इस घर में तुमको हम से अब बीबी से कोई लेना देना नहीं सिर्फ दुसरों के सामने मर्जोरो का नाटक बस इसका मतलब आप समझ नहीं होगी यहीं हमारी लक्षमन रेखा बाकी सिर्फ काउमन कहिए तो पेंट लाकर एक लगिर खिश्टू हम तुमको सरीफ आदमी समझता है दूसरा रंग नहीं दिखाने का नहीं तो हम बहुत खराब आदमी हैं नहीं लाजो इन पर विश्वास किया तो इज़त से बा किशन बाबू ओ आई यह लाला जी आई ना अरे बहीं अख़वार पढ़ रहे हो यह बला अच्छा शौक है सुबह सुबह दुनिया भर की सारी ख़बरे मिल जाती है बहीं मुझे तो दूला चाहिए दूलन चाहिए वो मेट्रो मोली कॉलों होते ना मुझे उसका बढ़न किशन बाबू जित करने लगे कि आप पहली बार आए है तो चाह तो पीकर जाईए क्यों किशन बाबू है जी हाँ पहली बार आओ यह तो चाह तो पी नहीं बढ़ेगी है भगुजी जरह जल्दी बना दीजिए न है को पी जादी से चाह बना दो प्लीज बनाती हूं नाम वहत देवी है किते साल हुए शादी को कितने साल हुए जी तीन साल और खर में कोई नना मुलना नहीं अरे भाया कौई तुम भी मेरी तरह प्लानिंग कर सागरा तो नहीं ले रहे हैं लाला जी वो बात ये है के हम लोग ने फैसला किया है के चार साल तक हम दो दो ही रहेंगे तीन नहीं होंगे बहुची चाय लेकर आ गई, अब ही चाय पीकर बता देता हूँ कि बहुची के हाथ का खाना कैसा होगा इस दो कलास क्यों भाई, तोरे कलास का गया जी मैं बाद में पीलोगी, आप लोग पीछी अरे, आप जाका रही है, बैठीे न, आखर मैं थखर का लेन्टोड हो आँ बैठीे, बैठीेutaray터ly चाह्क ज्यादे, मैं ही रोजना ज्यादा शक्रवीता हो डल दोडोरदो, अखरो ऑぜ貌ने के लिए एक दिन आना ही 영बीगा लेकिन चाय बाजी रोज हुआ करें जरूर जरूर लाला जी आभी का घर है और इस बहाने मुझे भी चाय मिल जाए करें क्या आइस्ता आइस्ता बहुत गरम है बहुजी देखे अब मुझे बहुजी बहुजी मत कहा कीजिए क्यों मैं आपकी बेटी जैसी हुना मुझे गोपी ही कहा कीजिए लेकिन गोपी मुझे तुम दोनों के फैसला पसंद नहीं आया फैसला? अरे हाँ वही दो से तीन होने का लाला जी का मतलब बच्चूं से है बच्चे? अरे बच्चे ना सही कम उसकम एक बच्चा तुम होना चाहिए लेकिन यह कैस हो सकता है छे महीने तो हुए है शादी को छे महीने? लेकिन किशिन बभू तो कह लिए थे कि तीन साल हो गए लाला जी वो क्या है कि तीन साल हुए है शादी को और सिर्फ छे महिनों से हम इकठे हुएं, इसलिए असली शादी शुदा तो अब हुए न, छे महिनों से हाँ वया, इकठे रहो तो शादी का मजा, वरना कमाल से ही बुरे अच्छा केजिन बाबू, मैं चलता हूँ, अखवाल ले जाओं वो गोवीनेनी पड़ा बाद में विश्वा देता हूँ, अच्छा अच्छा、 अच्छा धनलोगों अच्छी लगते हैं नास्ते, नास्ते, नास्ते मिस्टर किशन कुमार शुकला, क्या समझते आप अपने आपको और क्या समझते आप मुझे जो इस तरह ओडर दे रहे थे, प्लीज गोपी जरे चाहिए लियाओ मिस्ट गोपी का शर्मा, वो हमारा लैनलोड है और उसकी नजर में हम मिया बीवी हैं बीवी बीमार भी तो हो सकती है, कोई बहाना भी तो बना सकते थे लेकिन आपका तो प्लैन था कि इसी बहाने मुझे भी चाहिए मिल जाया करेएगी आप मुझे गलत समझ रहेंगे, मैं सिर्फ अपनी दोनों की पोजिशन समभाल रहे थे या बिगार रहे थे, इतने सारे साल हो गए शादी को, अब तक बच्ची क्यों नहीं हुए, ये सब discussions के क्या जरूरत थी? ये discussions उसने शुरू किये थे, लेकिन मज़ा तो आपको जरूर आ रहा था, ये आपका खयाल है, आप अपना temper अपने पास रखी और याद रखी इस ड्रामे में आपने मुझे खसीता था, इन सब की नजरों में आप मेरी बीवी हैं, तो मुझे पती कितना बिहेव करना ही पड पहले मैं नहाओंगा अरे भई जरा नल बन करो नल बन नहीं हो सकता लाजो को बरतंदोने अरे बाबा मैं नहा रहा हूं यहाँ तो लाजो क्या करे प्लीज मेरी आखों में साबून लग रहा है यहाँ तो मैं क्या करूँ गोभी प्लीज, दो मिनिट के लिए नल बन कर दो न देखिए कल से पहले आप नहा लिया कीजिएगा तो पाइन थेंक यू बेटी, क्लासिकल म्यूजिक जानती हो? जी हाँ, चार साल की थी जब से संगीत सीखा है लेकिन यहाँ बंबई आके कुछ रियास छूट गया वह ऐसी तुम ऐसा करो, रियास जारी रखो और खुब तयारी करो अगले हमीने मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आडिशन की देट दूँगा, ओके? थेंक्यू सार साथ, बड़े साथ ने फाल भीजाए हाँ, रख दो सिर्फ आदा खंटा रहे गया ओफिस बंद होने में ये काम हो जाएका सार जीचा, ये फाइल्स में घर ले जाओंगा मेरे घर में काफी सुकून रहता है रात को मैं आराम से काम करके रिपोर्ट तयार कर लूँगा बोर भाई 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 रव गुन गाओ बोर भाई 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 रव गुन गाओ गंधारे संग है सासर नी सर गामा माल पास गुनिया याल माला अतकंदर बागीश्वर जानो रभ नवामेगा मुलतानी हमेरे संग में का बक्ति की रभ बक्ति मिल परत जानी जय जय वन्ति प्रिय राजनी जय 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 दुरगे महारानी आई बहारत जला में जानी जय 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 बस आणी जय वसंटरे तु मन धानी जय वसंटरे तु मन धानी जाइवक पारी कि मनमानी कि दोड़ता है अरे चल राश्ते से अरे आदी रात को घर में गुटता है, क्या मांगता तुमको? मैं नौकरों के मूह नहीं लगता, बुला अपनी मालकिन गोर्स से बात करूँगा क्या बात है लाला जी, इतना शोर क्यों मचा रहे है मैं लाला धनीराम, मैं आपको अभी और इसी वक्त यहां से उठाकर उस खड़की से नीचे फैक दूगा और दो सेकंड में आप ग्राउन फ्लोर पर होंगे, कहिए हाँ जी हाँ जी, किशिल बाबू मूँ साल कर बात करो चलाइए मत, बड़े शरी बनते हैं आप, इतने भी तमीज नहीं के रात के बाक किसी घर में घुस आए और जो मूँ में आप बगने लगें, मैं अभी पुलिस को बलवा कर आपको अंदर की सेर करवा सकता हूँ हम चीके, चलाए, शोर, मचाए, कुछ भी करें अपने कमरे में, आप हमें कुछ नहीं कह सकते और अगर दोबारा आपने मुझ से पूछे बिना, इस घर में कदम रखा तो मैं मुझ से नहीं हाथ से बात करूँगा अरे ये का कर रहे हो, देखो भाया, गर्मा गर्मी में सो बाते होती हैं, कुछ तुमने कहा, कुछ मैंने कहा, और मैंने श्याद को गलत कह दिया होगा लेकिन भाया, मेरा कहने का मत्तलि ये था, बहुजी गाएं, लेकिन जरा आहिस्ता गाएं लाला जी कहने का भी कोई तरीका होता है, हमारी भी इज़त है, आपके जो मुझे भाप अरे आया, मैं गाने को बुरा नहीं कहता, गाना तो हमारी संस्कृती है, आप तो खांसा बुरा मानगे भाप जी उसा छोड़ दीजे ना, भाया, तुम भी ठल्दे हो जाओ, देखो, मैं कल सुबह आउंगा, और चाय बाजी यहां इकठी होगी सुनिए, बहुत बहुत शुक्रिया, इस वक्ट आप में मेरे लिए किया, कोई दूसरा मुता है देखें विर आप यह समझ रही है, कि मैंने आप की वज़े से डाटा तो यह गलत है, मुझे सिर्फ अपनी वज़े से अपनी बेज़ती की वज़े से बोलना पड़ा आप की बेज़ती? लेकिन उसने आप से तो कुछ नहीं कहा उसने आप से कुछ कहा, तो एक तरह से मेरी बीवी से कहा इन सब की नजरों में आप सिर्फ आप नहीं, मिसेस किशिंज कुमार शुकला भी है यह रिष्टा को हमेशा यद रहत है? इसलिए कि यह हकीकत नहीं है और अब भी आप यह मत समझे कि हमारे असली रिष्टे में इतनी सी भी तबदीली आई है हमारी पुजिशन अप भी वही है आप आप हैं, मैं मैं आपकी हद वो है और मेरी हद इधर लक्षमन रेखा अपने जगाँ पर अभी मौजूद है जाहिए सोजाए, गुनाइट और हाँ, आएंदा ज़रा खिर की बंद करके गाय कीजिए कितना अच्छा आदमी है आपना बाबु साब हलो हाँ ज़रा महरबानी करके प्लीज किषिन कुमार शुक्रा को बला दीजिए पर एक में ठैरिया में बलाती हूँ अरे बै किसका फोन है उपर हाले किरायदार का तो ठीक है चंदू को भाई दो वो तो घर में है या नहीं, मैं बला लाती हूँ अरे सुनो, तुम उपर हर्केस हर्केस नहीं जाओगी लाजने सुसरा केला ही हो अब तुम यह को खड़ी हो मैं उपर जाओंगा वो टैली फून करने नीची आएगा तुम यह खड़ी रहोगी अब तुम जड़ा खाना लगवा दे पहले तुसी गल्पो कर लो कृषिन कुबार वो घर में नहीं है अजी मुझे उनसे कोई काम नहीं, उनका टैली मुनाया नीचे मगर वो घर में नहीं है, लाजो बाहर गई है, मैं नहा रही हूँ नहा रही है ना जाने दिन में कितनी बाहर नहा रहती है सुबह शाब नहा ला, नहा ला पाली का बिल भी बढ़ जाएगा हाँ साहब बाबू किशन कुमार घर पे नहीं है और उनकी बीवी नहा रही है बीवी? अरे भाई सहाँ मुझे किशन कुमार शुकला जी चाहिए अरे मैं कह रहा हूँ ना को उनकी बीवी नहा रही है मगर उनकी बीवी आपको किशन कुमार से बात करनी है ना किशन कुमार घर पे नहीं है अरे फोन बंद कर दिया यह बीवी बीवी की क्या बात कर रहे तुम अरे मटी हो गई सारी शिराब सारा नशाई रफू चकर हो गया और कुछ बोलोगे भी अब समझ आ गई पूरी बात समझ में आ गई अपने आप बोले जा रहो है मुझे कुछ नहीं बताते अरे तेरे वीर ने शादी कर ली और वी इने इसलिए फटा-फट मकान का इंतजाम किया इसलिए मकान देखने के लिए वो मुझे साब नहीं ले गया अरे अब तुम क्या घूट के देख रही हो मुझे मैं कहती हूँ ये ना मुम्कीन है मैं खुद किशन से कितनी बार कह चुकी हूँ कि तू शादी कर ले मगर वो बंबई की किसी फुलजड़ी ने अपनी चमक दमक दिखा के उसे फसा लिया होगा हाँ एवे बंबई दी चोग रिया पढ़ होगा की होगा की जो होना था वो दो हो गया मैं उस फुलजड़ी का मुझे ला दूंगी चलो अभी कर पे अरे वो घर पे नहीं है चल कर हो हो यह सब बाते सुनकर तो मेरा दिमाग ही काम नहीं करता फेर फेर की कल सवेरे चलांगे आये ला जी अरे जीत भावी अरे वार प्लेजन सर्प्राइज अरे बास सुन रहे हैं ते कदी आया पलेट के रेखने के लिए अपने पई और भावी नो अज मैं सोच इना था भावी वो तो जब से तू पैदा हुआ है सोचने के तो काम कर रहा है अंदर कोई प्राइबेसी या क्या नए ने प्राइबसी किस बात की आता फिर अंदर आने को तो बोल क्या है कि मैं हेरान हो कि है तुम लोग यहां देka कर अरे भावी यही तौ आईडिया था कि पकड़ो रंगे हाथ घर पे सब़्ाण तो हगर तो बहूत अच्छा है पर तोहारा देवर कुच नर्फेस लग रहा है क्यों? मैं कि मैं पर सुने लगा? यहां लगता है पर तुम्हें हमें देखकर यहाँ खुशी नहीं हुई? कैसी बात ही करता है खुशी क्यों नहीं होगी मुझे? अरे तो फिर बैठने को बोलना? बैठ बाबा, बैठ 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 लाजो, सुना नहीं सुने, जरा मेरे तॉलिया तो देना लाजो बादार गई है क्या है कि यह मिस्स गोबी का शर्मा है हम दोनों ने मिलकर यह फ्लाइट लिया है हाँ वो तो ठीक है, पहले तॉलिया तो पहुचा दे उसे बिचारी इंतिजार कर रही है हाँ हाँ लीजिये जीत, वो बात यह है कि इस मकान का किरायस ज्यादा है और डिपॉजिट मेरी पहुचके बाहर था इन्हें भी मिस्स गोबी का शर्मा को भी मकान की ज़रूर थी अचानक ये मिल गई, अचानक ये idea क्यों ना मिलकर हम लोग मकान ले ले हम हम दोना एक दूसरे से कोही वास्ता नहीं रखते कोई खाना पेना नहीं अक्यादा ना नहीं मतलब कोई मतलब नहीं डूसरे से हाँ, सिवा एक तॉलिया लेने देने के, है न? हुँँँँँँँँँँ ओ, I'm sorry, मुझे मालूम नहीं था आके साथ गेस्ट है हम गेस्ट वैस्ट नहीं, कीशन के रिष्टेदार है, इसने कभी बताये नहीं हमारे बारे में अरे वीर, जब खाड़े इंतोरेक्शन तो करवा दे हाँ, क्यों नहीं, क्यों नहीं, गोपी, ये अजी सिंग चड़ा है, और इनकी पत्नी परमिंदर कौर नमास्ते जी, सभी कुछ यही है मेरे बांबे में, और भावी यह है गोपी का शर्मा, नमस्ते, नमस्कार अरे किशन, चाय तो फूच, हम तो तेरे चक्र में चाय पिए बगार ही निकल बड़े, जरूर, जरूर सौ फीसद ही जरूर, जरूर, बिल्कुल जरूर, अजी कोई पागल ही होगा, जो किशन बाव के घर आए, और अपने घर से चाय भी कर आए नमस्ते जी, मैं इनका लेंडलाड हूँ, मेरे नाम लाला भनी राम है, दिल का बहुत साफ हो, को किशन बाव हो, हाँ लारा जी, ये मेरे दोस्त है, भाई से भी ज्यादा, और ये है इनकी पत्नी, अच्छा, ये आपके दोस्त है, मैंने समझा था कि ये आपकी पत्नी की स बिला दो, और मेरी चाय नीचे भिजवा लेना, हाँ, हाँ, जी, जरूर, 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 देखो, भिजवा देना, नहीं को फिर लोटके यहाँ चला हूँगा, बड़ी लजी चाय होती है, इनकी बीजी आत्या, अब मैं एक मिलट भी यहाँ नहीं रोख सकता, हाँ, जी गटिया बात ही है, को तुमने ये शादी हम दोनों से चुपाई, चलो पमी, एक जी, तुम मुझे गलत मैं समझ, ये जूट है, मैंने शादी नहीं की है, शादी नहीं हुई, तो बेवी कहा से आई, तो जूट बोल रहा है, ये सच कह रहे है, मिसिस चड़्डा, इन्ही न ये कहकर आपनी बेश्ज़ती करते है, हाई, हाई, बेश्ज़ती कर रही हो, बेश्ज़ती उसकी होती है, ये को इश्ज़त हो, भावी, तू चुपकर, चलो मान भी लिया, कि तुम्हारी शादी नहीं हुई है, मगर फिर भी, एक कुवारी लड़की, एक मर्द के साथ उस मेरे शादी भी हुई है, मैं सब सबुत है, मैं सब अकले जानता, पर तुम लोग कौन है, मेरे बीवी को बोलने वाला, अपना अकले तो बताओ, लाजो, बाभु साब, तुम चुप रहो, मेरे को ज़राईं से बात करने दो, ये मेरी भावी है, लाजो, भावी जी होगी, बड़ा में साब, दुनिया में से इतनी ही सच्चा और हम लग सब जूटा, चलो जी, यहाँ खड़े वेना अपनी बे इज़र दिकराना है, हाँ, ऐसा कैसा जाएगा में साब, अपनुरा कहानी सुनकेट जाना पड़ेगा, आज तक मेरी बीबी की कहानी मैंनी किसी को नही आया, मेरा बीबी, पैंगलोर का एक परफेसर साब का बेटी है, एक साल हुआ, परफेसर साब दुनिया से चला गया, जिसका घर में एक जवान बेटी है, और साथ में विद्वा मा, उधर सब का नजर उड़ता है, एक दिन उनका घर में पीज़र मामा नाम का एक आदमी आ उसने माजी के आगे बहुत बड़ा बड़ा बात किया और बीबी को बंबय साथ ले जाने को बोला हाँ जाने दो ना सिर्फ चार-चे माइनों की तो बात है अगर कुछ हो गया तो ठीक है नहीं तो नहीं होने के तो सवाल ही नहीं पैदा होता बेटी मेरा नाम दूबे है मेरी वहाँ इतनी जान पहचान है इतनी जान पहचान है कि माजी बीबी को बंबय भेटना नहीं मांगता था पन हम माजी को बोला, हम बीबी के साथ जाएगा माजी मान गया और हम लोग मामा के साथ बंबय आ गया बंबय में दूबे मामा, हम लोग को एक गंदा बस्ती में रखा रोज रात को कोई ना कोई गंदा किसम का आदमी आता और तंग करता तुम इदर नहीं बैठेगा तुम अभी इदर से जाएगा तुम सुना नहीं मैं क्या बोला हम लोग को अब मालूम हो गया दूबे मामा एक नंबर का बदमाथ और चार सुबीस है बीबी बहुत डर गया हम भी डर गया इसलिए हम लोग जल्दी जल्दी दूसरा घर तपासने को लगा तु सच मुछ मेरी सहे लिए पर जाने क्यों मेंसे दिल बहुत घबरा रहा है परदेश में आया है इतना बड़ा दिल रखना मंगता बीबी क्या तुम बच्चा जैसे रोता है हमारा बीबी घर लेने के वास्ते बाबु साथ के साथ निया बीबी का नातक किया अगर बाबु साथ जैसा अच्छा आदमी में मिलता तो हम लोग कि दर कदर में जा गिरता गोपी कहा जा रही हो मुझे माफी मांगनी का मौगा नहीं दोगी मैंने अंजानी में नाजानी तुम्हे क्या क्या कह दिया मुझे माफ कर दो प्लीज माफी तुमुझे इनसे मांनी चाहिए और अब तुम्हारे भी सब कुछ हम ही है, बंबे में तुम अकेली नहीं हो, कभी कोई बात हो तो फॉरून फोन कर देना, मैं और कर चली आउंगी, मैं तुम्हारी बड़ी बेहन जो हूँ गोपी, ये केशन तो चाय की बात करके रहे गया, और अब तो नाश्ते का भी वक्त हो गया नहीं, अब हम चलें, ऐसे कैसे जाएंगी आप, आपने मुझे बेहन का है, चाय तो पी कर नहीं जाना होगा, मैं खुद बनाती हूँ आच्छा, चंगी कुडिया, चंगी कुडिया लो बबबु साब, चाय चाय मेरे लिए तुमने बनाई है, बनाय तो मैंने बबबु साब, पर अपना बीबी जी वो भीजा तुम्हारे लिए, वो बोला, मैं लाया बड़ी जली जा गया आज तुमारी बीबी हाँ आज बीबी जी को वो गाने का ओडिशन ओडिशन? हाँ ओडिशन हाँ उदर जाने का अच्छा अच्छा बहुत काम है लाजू ये फूल काई से आए वो अपना बाबु साब आफिस गया था फिर वापस आकर फूल लेकर गया नीचे चिठी भी है मुझे मालूम है कि आज आज आपका ओडिशन है भगवान करे काम्याबी आपके कदर उचुमे इन फूलों को मेरी शुब कामनाएं समझे किशन क्या बात है भगवान कुछ नहीं हो आफिस में तविद खराब हो गया थी चकर साग गया था मगर तुम्हें तो तेज बुखार है डॉक्टर को बलाओ इमत्रवा ले आया हो चलो मैं ले चलती हूं आई चलोना चलो अरय वुथ धणि-धंडवान की धंड़। नेदे सि considering क्या लाया हो धनड़। धनड़। कहा चली गाई य Careful बेजिये, अरे महा बेजिये, हद तरेश यहां बैठिये, बगमाश कहीं का तु यह का कर रही है, उट चल लिजे इनको बहुत जोर का बखार है, सारा शरी जल रहा है अरे तु ने के पबले का ठेका ले रखा है, कल सारा मौला बीमार होगा तु सब के घर चल जाएगी, चल चल लीचे अरे चल तु चल आता हूँ मैं, ए मिस्टर किसिन कुमार यह कहा की शरावत है, अरे बिमार हो तुम और सेवा करे मेरी बीवी, मैं पूछता हूँ तुमारी अपनी कहा है, अंडरग्राउंड मैंने तु मना किया था बेहन जी को अरे काएगी बेहन जी बेहन जी, मैं सब समझता हूँ, देखो मद्द का साभाद भी हूँ, लेकिर इसका यह मतलब नहीं कि मैं अपनी बीवी को तुमारी सेवा के लिए छोड़ दूँ, आज से चाइबाजी बंद, है अरे कमारे तो कमारे, शादी शुदा भी ऐसे ही निकले, यह शादी शुदा जादा खतरनाक होते हैं, बेहन जी, बेहन जी, बेहन जी क्या हुए लाला जी? मैं पूछता हूँ कहां की शराफत है, क्या आप भार घूमें फिरें, और आपका पती उपर बीमार पड़ा हो? वो बीमार है क्या? अजी बीमार है क्या आप अघंड कर रहा बीमारी का? लेकन सुनो, मैं यह बरदाश्ट नहीं कर सकता, क्या आपका मिया बीमार हो, और मेरी बीवी उसकी सेवा करें? आप? जी मैं, लेटे रहें, लेटे रहें, आपको तो बहुत तेज बुखा है, डॉक्टर को बिलाओ? नहीं, जरूद नहीं है, मैं डॉक्टर के पास हुआया हूँ, तवा भी ले लिया है अच्छा आप तक लिए क्यों करेंगे? आप चुप चुप लेटे रहेंगे, बस आप में बहुत तक्लीफ की मिल लिए हाँ, बहुत तक्लीफ की मैं बीमार हो जपी, तो क्या आप मेरी बेख भलनी करते? अच्छा नभी, कौन है तुम? यह, यह किताब मैं ले जाँ परने को पूछाए क्यों आपने? Thank you अजबे पान हो तुम, जब से तुम्ही देखा है, सारे दुनिया मेरे आखों में सिमट आई है, अजबे पान हो तुम तुम तो हरे गेट में शामिल थे, तरन तुम बने के तुम मिले हो मुझे फूलों का तबसुं बने के अजबे पान हो तुम, जब से तुम्ही देखा है, सारे दुनिया मेरे आखों में सिमट आई है, अजबे पान हो तुम, जब से तुम्ही देखा है, अजबे कान हो तुम्ही खाब का रंग हकीपत में नजर आया है दिल में धड़कन की तरह कोई उतर आया है आज हर साथ में शहनाई सिले आई है अजन बेकान हो तुम जब से तुमी देखा है सारे दुनिया मेरे आखों में सिमट आई है अजन बेकान हो तुमी कोई आहत सी अंधेरों में चमत जाती है रात आती है तो तनहाई महत जाती है तुम मिले आया मुहाबबर से घजलनाई अजन बेकान हो तुम जब से तुमी देखा है सारे दुनिया मेरे आखों में सिमट आई है अजन बेकान हो तुम जब से कितना प्यारा बच्चा है बच्ची तुम्हें अच्छे लगते हैं तुमने बताया नहीं तुमने बताया नहीं बच्ची तु जिन्दगी की खुश्पू हैं उनकी मुस्कुराहत से सारा जीवन में है कुटता है यही वक्त है को भी कुछ इशी के बारे में बताने का मैं बहुत दिनों से तुमसे कुछ कहना चाता हूँ गोपी मैं किन शब्द में कहूँ? अपने बारे में मैं बताऊं क्या कहने चाते हैं आप कहना चाते हैं गोपी मेरी जिंदगी में तुमसे पहले और कोई लड़की नहीं आई तुम मेरी जिंदगी की पहली और आखरी मोहबत हो सच कहाना मैंने आप अब तक अपने मन में बात लिए शब ढूंते रहे और मैं अपने मन में यही शब लिए अब तक चुप बैठी रही वैसे अगर आज भी यह उसे परपोस करूँ तो हां कर देगी मगर अगर मगर का चकर छोड़ मौके का फायदा उठा नहीं जीत मैं उसे धोके में नहीं रखना चाहता और उसे मेरी पिछली जिंदगी के बारे में बताना भी ज़रूरी है कि मेरी शादी हुई थी और शशी की जिम्मेदारियों से उठानी पड़ेगी जब वो सच-पुछ प्यार करती है तो एक दिन बहुत मूर में हो तो उसे कह डाल मुमान जाएगी कई बार मैंने कोशिश की मगर बाट तल गई कभी मेरी हिम्मत नहीं हुई कभी मौका नहीं मिला और कभी बाहर से दूसरी बात निकल गई अरे रुमास में यही होता है मेरे यार तोड़ा मजाग सुजदा है यहां बहुत सिरियस बात हो रही है मगर वीर तू अगर उसे बताएगा तू मुझे पूरा यकीन है कि वो मान जाएगी वो एक तड़ी लिखिया समझदा लड़की है बड़ी मंता देखी है उसमें अरे इसकी हिम्मत नहीं पड़ती तू एक काम कर उसको यहां बुला के बात कर ले और देख किशन जनानी जनानी मूँ पटा लेगी हाँ भावी इस मामल में तुम मेरी मड़त कर दो मैं गड़ता हूँ कहीं इंकार न कर दे कहीं उसने इंकार कर दिया तू ओए तो फिर मेरे यार का दिल तूट जाएगा तू फिकर मत कर साड़ी बहुती बड़ी स्यानी है समझ ले तेरा काम हो गया अच्छा अच्छा कल शाम को उसे मेरे यार चाए पर भेज़ देना कहना भावी ने बुलाया है ओ हो कौन है तू काम कर मैं देखते हूँ किशन के लावार कौन हो गया इतनी देर क्यों कर दी वो जीत किया चला गया था लाज़े दो कब चाय लो ना बना भापी भी अगोपी जरूरी बात यह है के पमी भापी ने कल तूमें चाय पी बुलाया है चार बज़े सच मैं भी कई दिनों से जाने का इरादा कर रही थी लेकिन चार बज़े क्यों आप तो दफ्तर से छे बज़े आते हैं अब मुझे नहीं सिर्फ तुम्हें बुलाया है अकेले में तुमसे कुछ बात करना चाहएं कोई खास बात है कह रही थी किसी की तरफ से तुम्हें जिस दिन घर में ज्यादा काम होता है उसे दिन नौकरों का अपना काम भी निकलाता है या फुर बिमार पड़ जाते हैं लचनी बिमार है क्या आरे नहीं उसके बड़े भाई ने उसके लिए लड़का ढूंडा है इसलिए वो अपने घर गई है तुम कुछ खाओ ना नही मैं बहुत खुश हुई जब पता चला तुमहरा और किशन का गड़ड है करबर अरे वहीं जो है मगर हमारा किशन बहुत सिधा और शर्मीला है जो बात उसे तुमसे करनी चाहिए उस बात के लिए मुझे तुम्हें यहां बुलाना पड़ा बोलो क्या मर्जी है उनके कहने टुमसे कुछ पूछना चाहता है ताकि शादी के बाद तुम दोनों के बिच गलत 是啊 रयमिना खड़ी हो मिमसाम मिमसम मिसम मुझे बचा, मिलू의다면 मर्मद हो जाएगी क्या बात है रजनी तु रो क्यों रही है? अब तुम ही मुझे बचा सकते है, मुझे बचा लो मकर कुछ बताएगी भी, आज तो तुझे लड़का देखने आने वाला था ला वो लड़का नहीं है में साम, आदमी है, दो बच्चों का बाप है मेरा भाई जबर्दस्ती मेरे शादी कराना चाता, मुझे नहीं करने, मैं दो बच्चे के बाप से शादी नहीं कर तुम कौन होते हो जबर्दस्ती करने वाले मैं, मैं इसका भाई हूँ, अब आप ही कुछ समझाएं मैम साब, अब तो ठीक है रगू, ठीक है, अगर तुम यही रिष्टा चाते हो तो इसका तरीका जबर्दस्ती तो नहीं, उसे प्यार सा समझाओ यह क्या कह रही है आप, तुम्हें या हमें क्या करना है दूसरों के मामले में, मगर यह गलग कर रहा है, यह जुर्म है इस बच्ची पर मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ, अपनी बेहन के अच्छी के लिए कर रहा हूँ, चल रजनी मैं नमसा, मैं आपके हाँ जुड़ती हूँ, मुझे इसके ताद मत जाने दूँ यह नहीं जाएगी तुम अगर भाई हो तो दुश्मन किसे कहेंगे? क्या कह रहे हैं मैंसाबा, मैं दुश्मन? हाँ, दुश्मन, देखो, लड़की भी इंसान होती है, क्या तुम उसे इतना भी हाफ नहीं दे सकते कि उसके अपनी शादी में उसकी मर्जी का दखल हो, निभाना तो उसे ही पड़ता है और भाबी, दो वक्त की रोटी तो इसे तुम्हारे घर भी मिल सकते हैं और हमेशा मिलती रहेगी मैं उस आदमी के खलाफ नहीं हूँ, वो शादी करना चाहता है तो जरूर करें लेकिन किसी हम उमर आउरत के साथ, वो किसी वुद्वा से भी शादी कर सकता है रगू, अगर तुम्हारे शादे तुम्हारी मर्जी के खलाफ किसी ऐसी आउरत से कर दे जाए जिसके दो बच्ची हों, तो तुम्हें कैसा लगेगा आपने ठीकी कहा, मैं बहुत बड़ी भूल कर रहा था मुझे माफ कर दे रजनी, माफ कर दे जा चल रजनी, चल मेरी बेहन सुर्य भाबी, जोश मैं आके नजाने क्या कुछ कह गई बैठो एक एक चाय और हो जाए आप क्या कहने वाली थी रजनी के आने से पहले मैं, मैं आप कह रहीं थी न, कि वो कुछ पूछना चाहते हैं ताकि शादी के बाद कोई गलत फैमीन रहे किशन यह जानना चाहता था कि शादी के बाद भी तुम अपने गाने का शौग उसका मतलब है तुम सिंगर बनना चाहती थी न जी समझ गई देखे, शादी के बाद इन चीज़ों के लिए मुझे वक्ती नहीं मिलेगा और जाहर है कि उनकी पसंद भी मेरी पसंद होगी जिससे उन्हें तकलीफ साच है बस बस तुम जैसे विशाल विचारो वाली लड़की उसे मिल गई है मैं बहुत खुश हूँ क्या देख रहे हो क्या बती भावी से इतने परेशान क्यों लग रहे हो नहीं परेशान नहीं भावी ने सब कुछ बता दिया हाँ सब कुछ? हाँ, सब कुछ और मैं सोचने लगी शकल से तो किशन कुमर शुक्लय ऐसे नहीं लगते कैसे नहीं लगता है इतने शर्मीले और मासूल वो सब ताह भी मुझसे कह सकते थे हिम्मत नहीं हुई याद है एक दिन समदर के किनारे हम लोग जब रेस्टराण में बढ़े थे तब ही मैंने सोचा कि तमसे कह दू लेकिन फिर सोचा कि कोई दूसरा तमसे गहे तुम्हें सोचने का मौका मल जाएगा कोपी प्यार के दिन तो हवाओं में गुजर जाते है शादी का बंदन पती बच्ची के जिम्मेदर बस बस मैंने कहा था न बच्ची तो जिंदगी के खुश्पू होते हैं लेकिन किश्ण हर लड़की उस घड़ी की राह देखती है जब उसका होने वाला खुद उसे प्रुपोस करे अच्छा लगा हाथ लगा मैं तुम से शादी करना चाता हूँ कली चांद के पास जो चांद के पास जो सितारा है वो सितारा हवीन लगता है जब से तुम हो मेरी निगाहों में हर नजारा हशीन लगता है चांद के पास जो सितारा है जिन्द जी दो दिलों की चांद है जिन्द जी दो दिलों की चांद है जिन्द जी दो दिलों की चांद है हर पुशी प्यार की अमानत है प्यार के पास जो सहारा है वो सहारा हसीन लगता है चांद के पास जो सितारा है आज की रात है मुरादों की आज की रात है मुरादों की रोशनी है नए रातों की शमा के पास जो शमा के पास जो शरारा है वो शरारा हसीन लगता है चांद के पास जो सितारा है चांद के पास जो सिथारा है वो सिथारा हसीन लगता है चांद के पास जो सिथारा है मुझे अकेला छोड़ कर कहाँ चले गए थे? बाजार गया था देखो तुमारे ले क्या लाए हूँ? इसके क्या जरूर थी? कितने की है? तुम्हेस से मतलब? जब से हम यहां आए हैं, रोज कोई न कोई नया तौफा ले आते हो, क्यों? अपनी गोपय को खुश करने के लिए लेकिन तौफू से तो गर्फरेंज को खुश किया जाता है, बीवी को नहीं वो इसे फुजूर कर्ची समझती है अगर बेवी को खुश करना हो, तो पती को क्या करना चाहिए? उसे प्यार दे, विश्वास दे तुम उच पर एक मुज़र प्यार की डाल दे करो, वहीं मेरे लिए सबसे बड़ा उपार होगा मेरी आखो में देखो तुम प्यार और विश्वास का सिवा, और कुछ बिज़राता ही नाखो में वहां से फिर अब नवाईश जाएंगे घूमने लौ बेटे, दो खत्मे लाएंगे नाना, इस जब मिलाने से पापा को पहुच जाएगी जरूर पहुच जाएगी बेटे तुम मुझे भी डाल दे ना मैं भी पापा की बस पहुच जाएगी इतने इस्यानी होगा यह मेरे बच्ची इतना अर्मान है बेटे तुझे पापा से मिननेगा अज़ ज़िए यह सब क्या है घर की जरूरत का समान कुछ तुम्हारे कपड़े, कुछ मेरे मैं पहले बिल के चक्कर में फसा हूँ, तुम उपर से एक और बिल ले आई हूँ क्या बात है, इतने परेशान क्यों लग रहा हूँ गुभी मैं घर के खर्च का हिसाब किताब कर रहा था उसमें 600 रुपे घट रहे हैं मैंने बहुत इधर अधर किया मगर एक बात मेरे सवज में नहीं आती है कि घर का खर्च भी वही इंकम भी वही मगर जब भी मैं टोटल करता हूँ, 600 रुपे घट जाते हैं तुम हसरे हैं, यहां मैं इस कैल्कुलेटर पर कैल्पूलेट करते ठक गया हूँ मैं इसलिए रही हूँ क्योंकि तुम अकाउंट डिपार्टमेंट में काम करते हूँ लाखों का हिसाब किताब, बैलेंस, पाजिट, क्रेडिट, फॉवर्ट, सब करते हूँ लेकिन घर के मामले में जीरो इसमें मैं क्या कर सकता हूँ, यह जो दिखाएगा में मैं आपका हिसाब देखे बिना यही से बैठे-बैठे बता सकती हूँ कि क्या अगरबढ़ है क्या अगरबढ़ है बताओ हॉम डिपार्टमेंट में औरत अथारत होती है यह बताओ घर का किराया कितना है एक हजार बिजली का बिल दो सो पिछले महीने तक आधा मैं देती है लेकिन आप क्योंकि आपके धर्म पत्मी हो गई हूँ इसलिए सारा अमांट आपके हिसाब में लिखा है कि नहीं अरे हाँ यह मैं कैसे भूल जाता बुद्धू तो मिसिस बुद्धू अब यह बताईए कि यह कमी कैसी फूरी कर सकते हैं हो सकती है अगर तुम कहो तो मैं जिंगल विंगल गाया करूँ आम देनी भी बढ़ जाएगी और मेरा वक्त भी करता है नहीं नहीं गोबी नहीं और देखो फिर कभी मुझसे यह बात मत करना मैं बिलकुल बरदाश नहीं कर सकता कि मेरी बीवी घर के खर्च में हाथ बटाए पता नहीं लोग कैसे पसंद करते हैं कि उनकी बीवी दुनिया में जाकर रोडी कमा कर लाए अच्छा बाबा गलती हो गई अब कभी नहीं बोलोगी लेकिन बजट कैसे पूरा होगा तुम्हारा तुम्हें काम करो तुम्हें शॉपिंग बन कर दो मैं शॉपिंग बन कर दूँ तुम दोस्तों के साथ गुलचर्रे उडाना क्यों नहीं बन कर देते तुम मैं दोस्तों के साथ गुलचर्रे उडाता हूँ क्या कुछ तो फरक पड़ेगा ना देखिए शाद आपको यह नहीं पता कि घर की हर चीज नहीं हो चुकी है लेकिन ओड़तों की चीज़ें तो वही पुराने दाम उपर देख रही हैं आप यह क्यों नहीं सोचते कि आप अपनी कमाई बढ़ा हैं कमाई बढ़ा यह कमाई कमाई तो बहुत फिर भी कड़की हर दम रहती है कुछ महगाई ले जाती कुछ बीवी उड़ाती है बुजर्गों का आई कहना है घर को मर्द लटाते हैं वो लाक मुसीवत हो औरत घर को बनाती है औरत घर को बनाती है कमाई तो बहुत फिर भी कड़की हर दम रहती है है उनकी साड़ियां दसवीज हमरे कपड़े ले दे चार है उनकी हाँ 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 दिवाला निकला हम राया सोने के हाथ में कंदन हीरे की कान में बाली छनके फैर में पायल पदी का बटवा है खाली लगाकर सेंट महंगा ये नखरे सौसो दिखाती है कुछ महंगाई ले जाती कुछ बीबी उडाती है बीबी उडाती है बुजर्गों का ये कहना है घर को मर्ग उटाते है बसें चलती हैं लेकिन वो सदा टेक्सी में जाते हैं बसें बसें चलती हैं लेकिन वो सदा टेक्सी में जाते हैं चले जब काम बीड़ी से सदा सिगरिट को पीते हैं लगाकर आप पर जस्मों सिनेमा घूम जाते हैं घर का छोड़ दर खाना है रिखाना है रिखाना घर का छोड़ दर खाना सदा टेक्सी में जाते हैं पियार उठी मनाती हैं कभी घर को आसा जाती हैं लाख कुप सीबत हो औरत घर को बनाती हैं औरत घर को बनाती हैं कमाई तो बहुत फिर भी खड़की हरतम रहती हैं पहल कर रेशमी जोड़ा हमें जलवा पिखावत हैं कभी जो देव से आओ शुभा मनवा में लावत हैं नमक मिर्चा वो दाले खूब चली रोटी खिलावत हैं चले जब चालना कोई फारी चले जब चालना कोई तो वो बेनन दिखावत हैं जेब होती है जब खाली याद बस बेवी आती हैं बचत के पैसे से घर्दम उधारे वो चुकाती हैं जवानी में सतावत भी खुड़ापी में विभाती हैं पती की देवाकर भी में सुखी जीवत बनाती हैं बुजर्गों का यह कहना है घर को मर्द लुटाते हैं तो लाखों से बत हो औरत घर को बनाती हैं यह जी पहली बार कोभी की मा आई है सोच तो इक पार्टी कर दूँ पार्टी को ज़रूरा होगी मगर मेरे घर भाई जब से तेरी शादी हुया पार्टी देने की सोच रहा हूँ और फिर इससी अच्छा मौका और कौन सा मिलगा चलो बैठो ठीक है तरे राभ जी बहुत हो गया अब आजये इदर कल फिर आजाना इसलों जितने भी ताने माल नहीं माल लीजिये मैं खाने के मौमने में तकनलफ नहीं करता बस यह तो मेरी यहाणी का राज है एएए खाजली अरू अकल जा रही हूं आप लोगों से मिलके अपनी गोपी के तरफ से बिलकुल बेफिकर हो गई ऐसा लगता है कि इसका मैका भी यही है मा जी कुछ दिनों में इनका अफेलापन अपने आप भी दूर बुजाएगा इनने घर से बाहर निकल लेकी महलत नहीं मिलेगी जब शेशी आजाएगी शेशी? शेशी कौन? शेशी मेरे छोटी बहन का नाम है वो दिल्ली में पड़ती है वो यहाँ आएगी तो गोपे को बहुत अच्छे कमपनी मिल जाएगी अभी तुम नहीं अब शायद ना भी आये हो सकता है न शूटियों में वो कश्मीर चली जाए किसकी बात कर रहे है तुझी अरे तुम हिदर आओ मेरे साथ तुम्हें दिखाने के लिए मैंने हम लोगों की शादी की अल्बम रखिये सजागे अरे भावी शाषी का फोटो भी है मेरे पास आजा आजा तुम्हें दिखाऊ हूँ हाँ मेरे यार हाँ भावी क्या कह रही थी शाषी उनकी भेंग कब से हो गई अभी सम बताय देता हूँ पम्मी मेरा बैक किदर है वही टेबल पर ही होगा अरे जरा यहां तो आओ एक मिनेत अरी बात तेरे समाज में आ जाएगी कहीं ऐसा तो नहीं कि भावी ने गोपी को अभी तक अंधेरे में रखा हूँ हाँ हाँ यार कुछ ऐसा ही हुआ है अरे यार यह जान बूज कर थोड़ी हूँ है क्या बात है क्यों चिला रहे हो भावी यह जीत क्या कह रहा है गोपी तो आई थी उस दिन तुमारे पास और तुमने उससे वह यहां आय थी रजनी के बच्ची भी उससे गिन यहां मरी बात ऐसी आखड़ी हुई कि ना बतान यह यह तरह का धोका है उसके साथ एक तरफ तो मैंने उससे अपनी जिंदगी का साथ ही बनाए और दूसरी तरफ उसे चीट कर दिया इतने पड़ी जूट पर बुनियादे हमारे में उनकी उसका नाम गोपी का है बहुत अच्छे घराने की लड़की है बैंगलोर की रहने और शाशी के लिए राधा जैसी मा बन कर उसे उतना ही प्यार देगी और चुरी चुरी चुपके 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 चिट्थे लिखी जा रही देगी जी गर्फरेंड को आज कर तुमने यह राज मुख से राज रखा आज सारा वाना पूप जाएगा गवी यह मेरा परसल खाते प्लीज तो क्या हुआ पीवी तो शाहर के हर राज की साजिधार होती है मैं जरूर पढ़ूंगी पुझ्य बाबुजी आईं बाबुजी का वो मेरे पिता समान है उनकी चिक्षी का जवाब दे रहा था तो क्या हुआ पढ़ने दोना इसमा घब बहुत अच्छे घराने की लड़की है बैंगलोर की रहने वाली है उसका फोटो भी भेज रहा हूँ आप देख लीजे देखो मुझे दिखाय बगार फोटो नी भेज रहा है आप उससे मिलेंगे तो धत तेरे की खोदा पहाड निकला चुहा मैं तो समझे किसी पुराने पुराने इसका मामला है लेकिन ये चिठी तो किसी जेंटलमन के नाम है फड़ी शकी मिजाज हो तुम हो नहीं पढ़ता नहीं तो तुम जैसे सीधा शादी को कोई भी बुद्धू बना सकता है अच्छी लड़की है अच्छा हुआ किशन ने शादी कर ले नाना ना ना न अच्छी है विटिया हम कोटे ठेना के एक दिन तुमारी ममी सदूर रहेगी हुआ यह हुई ना बात डबल प्रमोशन अब अपनी बीबी के चड़नों पर पानी डाल क्या लक लाई है वाह अरे वाह जो मेरे डिपार्टमेंट ने तीन साल की ट्रेनिंग के लिए मुझे लंडन भेजा था वो कुछ नहीं हां भाई अपने देश से दूर अपने नननी सी भूलकर तीन साल तक बनवास भी तो तूने काता है ना लेकिन यार मेरी शशी तो अभी बनवास काट रही है तेरी महरवानी से हां किशन वो भूल हो गई हम लोगों से यार वैसे अजीत मैंने फैसला किया है कि गोभी को सब कुछ बता दूँ अब मुस्से बरदाश नहीं होता है लगता है हर घड़ी हर पल उससे धोका दे रहा हूं हाँ हाँ ठीक है अब तो शादी को बहुत दिन हो गए हैं कोई प्रेजन ले जा और प्यार से बोल दे मैं तो सो कियो यह जीत मैं एक दिन तो फेस करना ही होगा क्योना जी सब को हां क्योना जी SPEAKER क्योग जेत मैं कहरो इसे मिलकर तो जा घ्र कर से यहां जीत में गड़ी डालनानी चाहता है मैं चलता हो है पाव जला तर नहीं बीबी नहीं ठीक है मैं साफ करता है बीबी कोई आया मैं देखती हूं नमस्ते नमस्ताम भाई और भावी कैसे हैं अच्छे हैं उन्हों कहीं बाहर घुमने गए हैं हाँ ये किशन बब्बू की चिठी आया थी मैंने सोचा मैं देखा हूं किशन की चिठी? तुम्हारी या कैसे? हाँ हमेशे आती है और साफ खुद लेने आते हैं आज मैंने सोचा मैं देखा हूं अच्छा है किया कौन है बीबी? अरे गजमी जा चाय पी ले लाजी से कुछ खाने को भी दे दे अच्छा बीबी बेटे किशन तुम्हारी चिठी मिली पढ़कर हम दोनों बहुत खुश हुए यह जानकर तो बहुत ही खुशी हुई कि तुमने दोबारा शादी कर ली है अगर हमें पहले खबर मिलती तो हम जरूर आशिलवाद देने आते गोपेका बेटी को मैं नहीं जानता मगर तुम्हारे ख़त से विश्वास हो गया है कि तुम्हारी बेटी शशी को गोपेका के रूप में नहीं मा मिल जाएगी तुम्हारी बेटी शशी को गोपेका के रूप में नहीं मा मिल जाएगी तुम्हारी बेटी शशी को कोपिका के दूखे में नहीं माने जाएगी तुम्हारी बेटी शशी को कोपिका के दूखे में नहीं माने जाएगी कि अगवरा गई देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाए हूं क्या हुआ पसंद ही आए यह असली है यह नकली मैंने कभी तुम्हें कोई नकली चीज़ दी है लाओ लाओ अपना हाथ लाओ आप मेरी बात भूल गए मैंने कहा तोफिक गर्फरंस को दे जाते हैं याद है और अगर बीवी को कुछ देना हो तो अटूड विश्वास दो और तो प्यार दो है ना और इसी विश्वास के लिए मैं तुम्हें बताना आपकी चिठी आई है मेरी चिठी हां रशनी दे गई है महां टेबल पर पढ़िए मैं खाना लगाती हूं आपके लिए क्या वत को भी शाम से मूट क्यों खराब हो गया तुम्हारा जानना चाहते हो बता हूं हां अफकोर्स बता हूं मैं एक नॉवल पढ़ रही थी आज अधिकार इतनी अच्छी लव स्टोरी है बड़ा मजा आ रहा था पढ़ने में लेकिन दोनों की शादी के बाद कहानी में जटका आता है पती जान बूचकर अपनी बीवी को धोका देता है और बीचारी बीवी की जिंदगी बिखर कर रह जाती बहुत ट्रचिक है इन राहिटर्स को इसके सुवा काम ही क्या है क्या अपनी दिमागी चालागी से सीधे साधे दिलों पर परभाव डालें अच्छा हो तुमने मुझे अपनी परिशानी की वज़े बता दी नहीं तो क्या करते मेरा मूट खराब हो जाता वो चठी किसकी थी वो वो मेरे पिता समान है यह जिने में चठी लिख रहा था तुमने मुझे छीन ली थी वो जैन में रहते है तो भावी के घर क्यों आई थी पहले मैं वही रहता था ना अभी तक मेरी सब चठी वही आती मगर इसमें हर्जी क्या है कोई हर्ज नहीं अरे खा जुकी खाया किया तुमने बस भूख मरके यह आज जा वो पुपित तब यह तो ठीक है ना क्या बात है जवाब क्यों नहीं देती है नहीं इसी नहीं नहीं आरे तुम जाब सोचा नहीं नहीं मैं तुम्हा तेलानी चोगाँ आओ इतने दिनों तो इतनी बड़ी बात कैसे चुपा रखी मुझसे मन की वो बातें वो प्यार सब दिखावा था नहीं किश्र तुम्हे मेरे साथ कितना बड़ा फरेग किया किश्र यह तुमने क्या सुरू किया मेरे साथ सिंदेगी की यह सबसे बड़ी भूल है मेरी राधा और शची की बारे में कोपी को सब कुछ पता दिना चाहिए था अगर मैं क्या करूंग मैंने चानमुच करते हैं नहीं किया क्या गया इसी वक्त पता दो जगा हो लेकिन वो तो खुब परिशान है कल बताना ठीक होगा मुझे विश्वा से अपने किशन को माफ करते ही क्या कर रही हो मैं पुछ रही है मैं तुम्हारा घर हमेशा के लिए छोड़कर जा रही है मेरी बात लेकिन घर चोड़कर क्यों जा रही है यह तुम मुझ से पूछ रहा हूं थोका तुम ने दिया विश्वास खा तुम ने किया अब तुम वजह पूछ रहा है मैं तुम्हारे साथ इस घर में एक मिनिट भी नहीं रह सकती आखर बात क्या है? कोई गलत फहमी हो ग Supali Zoe पहिमी दूर हो चुकी है मैंने कल वशुख कर चित्थी पढ़ ले कहा सहा है? उसमें क्या है मुझे सब मालूँ और तुम्हें भी मालूम था कि में मुझे पढ़ चुकी मुनासर वक्त पर तुम्हें सब कुछ बता दुगा वक्त? वक्त तु मैंने तुम्ही कल शान से लेकर आज सुभा तब का दिए मैं तिल तिल मर्दी रही तुम्हारी जबान से तुम्हारी पिछली जिंदगी के बार में सुनने के लिए मगर तुम खामोश है पिवी से जदा पती की जिंदगी का रास्तार और कोई नहीं होता लेकिन तुम उन वर्दों में से हो जो बीवी को अपने पाउं की जूती समझते है और यही दर्जा तुमने मुझे दिया इस से जदा मेरी कोई पोजिशन नहीं है तुम्हारी जिंदगी में इसले मैं तुम्हारी जिंदगी से, तुमसे, इस घर से हमेशा के लिए जा रहे हूं इमान के लिए मेरी बात थो सुनो मैंने हमेशा तुमें बताने की कोशिश की मगर तकदीर ने वो खड़ी वो मौका नहीं दिया शादी से पहले में तुम्हे बतानाचाथा पामी भावी और जीत सिका, वही तुम्हें बता देते, मगर वो खड़ी नहीं आई, आज दिन आ गया, ठीक है, मेरा खुसूर है, मगर मुझे समझने की कोशिश करो, सच्चाई जानने की कोशिश करो, अब तुम सच्चाई की बात कर रहे हो, मैं तो हैरान हूँ के तुम क्य क्या हो, तुम्हेरा असली क्या है, तुमने अपनी वी,राधा, और शहषी की बात, युझ चुपाई, जैसे वो कोई दाख थे, तुम्हेरी जिंदगी में उनकोई पाफ था, मुझे शर्म आती ही कि मैं तुम्हारी पीली, तुम्हें एक मिर्दई और बुस्तिल इंसान हो, तुम्हारे साथ एक छट के नीचे रहना मेरे लिए ना मुम्किन है गोपी, गोपी, देखो एक अरमत उठा, आज मेरी जिन्दगी में शुरू से आखर तक सिर्फ तुम ही तुम हो, इस एक बात पर तुम बहुने प्यार को धुकरा देना चाहती हो अब तो तुम हो गया है, मुझे अकेला छोड़कर जाने से अच्छे यह नहीं होगा, कि तुम शेशी को सुविकार कर लो तुम्हें बहुत देर करती कि शुरूर। समझ गया है, कि तुम शेशी की जिम्मेदारी उठाना ही नहीं चाहती है। तुम उसे घर में देख ही नहीं सकती, तुम भी एक औरत हो ना। इशन? हाँ, इस सारे फसाद की यही वजय हो, जब तुम्हें शशी के बार में पता चला, तो तुम्हारे अंदर सौधालेपन ने जनम ले लिया, और तुम उसी आग में जली जा रही हो, मुझे इंजाम देने का तो एक बहाना है, तुम्हें शशी को सुईकार कर ही नी सकते तुम्हें शर्म नहीं आती इतनी नीच बात करते हुए, मैं तुमसे नहरत करती हूँ, I hate you, I hate you, I hate you जाने से पहले यह अच्छी तरह समझ लो, अगर तुमने इस दर्वाजे के बाहर कदम रखा, तो यह दर्वाजा तुम पे हमेशा के लिए बंद हो जाएगा जाइब किशन जीत मैं सोचता हूँ शर्शी को ले आओंगा हाँ, ले आ, वो यहाँ तेरे साथ रहेगी तो तेरा दिल बहर जाएगा जब तक गोपी नहीं आती, उसकी देगा तुम जाएगा भल मैं करूंगी गोपी आएगी भापी मुझे तु नहीं लगता अरे यार जरूर आएगी गोपी ने गुस्से में आकर यह कदम उठा लिया वैसे वह ऐसी है नहीं जैसे घुसा ठंड़ा हो जाएगा वह अपने आप आप आजाएगी हाँ हाँ कोई जनानी अपने पत्ती के बिना रह सकती है भला तो कोई मार्द अपनी पत्ती के बगएर रह सकता है यह तुम क्यों भूल जाती हो और जब भी देखो और तो की तारिफ करती रहती है तुमसे भेशड होगे आइुम नानीमा जल्दी करेंग्रोत पापा की लेने स्टेशन में में पहुंचना है अच्छा लक्षमी चलो भाई गारी स्टेशन में स्टेशन पर पहुंचने के बाद की क सादा चल चलो तुमसे तुमसे लोग हो तक पतंवा जाएगा जरूर बताएंगे, शशी का बाखायदा परीचे कराएंगे, हाँ जरूर बताएंगे, शशी का बाखायदा परीचे कराएंगे, हाँ वो नहीं आई, लेकिन मुझे कोई स्टेशन पर लेने क्यों नहीं आया है, हरके सारे लोग आपको उजेन टेशन पर लेने गएंगे, आपको नहीं मिले क्या, नहीं तो दिन डियाल शर्मा जी का यही घर है, हाँ, क्या बत है, आप कौन है, दिन डियाल जी का दामाद है साप, मुझे अफसोस है, आपको मेरे साथ ठाने चलना होगा, क्यों, उनका एक्सिडेंट होगा, है, एक्सिडेंट देखने वालों का कहना है, कि जीप में जब आग लगी लाशे आग के शोलों की तरह इधर उदर जा गिरी है, आइम सोरी मिस्टर किशन, साहे, लेकिन बच्ची की लाश तो मिली चाहिए साहे, ये कैसे मुंकिन है, लाशों के हलत तो आप देखी चुके हैं, बच्ची तो जलकर राख हो गई होगी, और हाँ, ये गुडिया वहा साथी दूर, और इसलिया शॉय जलने से बच गई अनि में कादर को हैं, इसी खेलावन ने से, जिन रात Вас करती थे ऑफ पत। ये भगवान, ये मैं क्या देख रहा हूँ, मेरी आखों के सामने सर्वस नस्ट हो गया प्यार तो सपना है, दर्द ही अपना है नीन्द जहां खलती है, आप फिखल जाती है, दर्द वही आता है, ना बदल जाते हैं प्यार तो सपना है, दर्द ही अपना है नीन्द जहां खलती है, आप फिखल जाती है, दर्द वही रहता है, ना बदल जाते हैं प्यार तो सपना है, दर्द ही अपना है प्यार तो सपना है, दर्द ही अपना है मुस्कुराना तो गम चुपाना है हर खुशी दूर का तराना है मुस्कुराना तो गम चुपाना है हर खुशी दूर का तराना है होश की राह में दिल ही दिवाना है प्यार तो सपना है दर्द ही अपना है जो भी दिल के परीब आता है जखन बन के सदा सताता है जो भी दिल के परीब आता है प्यार तो सपना है दर्द ही अपना है प्यार तो सपना है दर्द ही अपना है नेंद जहां खुलती है आप घर जाते हैं दर्द वही रहता है ना बदर जाते हैं प्यार तो सपना है दर्द ही अपना है अरे अरे उठाओ इसे जब पता चला ना छोटे माली का कलेजा फट गया वही रोने लग गया और सीने थाने से बंबई वापस चले गया धन्या प्रभू हमारी सशी बिटिया पच गई मालिक देखेंगे ना तो अच्छी उठेंगे इसे पाकर तो मैं भी जी उठ्यों काका एक अंतकार में गिरने से बच गई भगवा ने ना सिर्फ इसे नई जिंदगी दी बलकि इस बच्ची के हातों मुझे भी एक नया रास्ता दिखा है तुम क्या कहरें बिटिया कुछ नहीं काका अपने आप से कह रही थी तुम से बात करनी है देखो शशी जिन्दा है और मैं उसे अपने साथ बंबई ले गई हूँ ये बात तुम किसी से नहीं काऊँगे उनसे भी नहीं मेरा मतब है उसके पापा से भी नहीं लेकिन बिटिया तुम तुम से बंबई ले जा रही हो ना हाँ तो फिर ये सब तुम मतबूच हो काका और देखो मैं तुम्ही जैसे ही चिठी लिखूँ तुम फोरन बंबई चले आना अच्छा मुमी मुमी देखो हमारे बाग का आप अरे वाँ अच्छा मैं आप लोगं के लिए भोजन के तियारी करता हूँ अच्छा अच्छा हाँ जीत मैं किशिन बोल रहा हूँ सरे किशिन सुन गोपी आ गई है क्या हाँ अभी अभी पंदी का फोन आया था गोपी वापिस आ गई है और मेरे घर पर है वीर आगे तेरी हीर गुस्सा गुस्सा सब छोड़के आई है तो भी सब भूल जा अरे भाई बंद करो ये लेला मजनू का तमाशा जरा हमें भी तो भाबी से मिलने दो नमस्ते तुमने तो हदी कर दी भाबी तुम्हें इतना गोड़न चांस मिला इससे जान चुड़ाने का पर तुम गोता खागी और फिर आफास इसके चुबल में अरे वाई इससे तो देखो कैसी चेहरे पर चमक आगी है बीवी को देहकर अगर मेरी बीवी वापस आगी होती न मैं तो शेहरी चोड़ कर भागया आता तुम्हें शंड नी आती है ऐसी बाती करते हुए चले जाओ ना किसी ने पट्टा डाल रखा है अरे नहीं भावी कहने दो इसे गोपी के लिए एक इतना उदास था मैं ही जानता हूँ अरे मैं तो उदास ही था पर तुने तो रो रोके रात दिन ने कर दिये चल पमी जरा चाय बना सब के लिए नहीं जीत हम लोग अब चलेंगे अरे वाई ये कैसे हो सकता है दोनों इतने दिनो बाद इखटे हुए हो चाय पीए बीना मैं नहीं जाने हूँग चलो जी जरा तुसे भी मेरे नाल हेल्प करो अरे क्या ओफो दोनों इतने दिनो बाद मिले हैं प्यार मौपत की बाते करेंगे तुम क्यों खोलोगे उनके बीट में हो अच्छा अच्छा ठीक है ये बात है तू पर आजा कितन में मेरे साथ क्या बात है गोबी मुझे कुछ कहना है आपसे चो कुछ कहना है बात में कहना नहीं घर जाने से पहले कुछ कहना चाहती हूँ कुछ मत कगोगी जिस बच्ची की वज़े से हमारे बीच गलत फैमी खाड़ी हो गए थी वो अब इस दुनिया में नहीं है हाँ भाबी ने बताया बहुत अफसोस हुआ मेरी किसमत में शशी का सुख नहीं था कहो तुम क्या कह रही थी मैं आपसे पहले आप वादा कीजे जो कुछ कहूंगी उसके लिए आप मुझे माफ कर देंगे लेकिन मैं जानता हूँ तुमने कुछ नहीं किया ने पहले वादा कीजिए अच्छा मैं वादा करता हूँ मैं माफ कर दूंगा बस देखिये जिस तरह आपने अपनी पिछली जंदगी मुझे से चुपाय रखी उसी तरह मैंने भी अपनी पिछली जिंदगी चुपाने की गलते की लेकिन तुम्हारी पिछली जिंदगी में कुछ वैसी ही है कॉलेज में एक लड़की से दोस्ती हो गई हमने चुपके से शादी भी कर ली लेकिन अमीर बाप का बेटा था उसके पिताजी ने हमें एकना होने दिया फिर? फिर वो वक्त के अंधेरे में हमेशा के लिख हो गया लेकिन उसकी निशानी मेरे पास है कैसी निशानी? बच्चा, मेरा बेटा ये बात मेरे सीने में एक चुर्म की तरह सुलग रही थी आज तुमसे कहके मुप्ति मिल गई लेकिन आज तकी बात तुमने मुझसे देखो, तुम वादा कर चुके हो, तुम कुछ नहीं कहोंगे कुछ पूछोगी भी नहीं मगर वो पिन लच्चा तुम मजे माफ भी कर चुके हो कहा है बच्चा? उपर सो रहा है, तुम उसे देखोगी, तो तुम्हारे दिल में भी ममता जाग उठेगी बड़ा प्यारा वच्चा है, अभी लाते हूँ प्यारा वच्चा प्यारा वच्चा है अरे बीबी, हमारे बीबी आ गया आव बिटे पाभी का फूस हो जाएगा बीबी वो उपर ही है? हाँ उपर है, ये बच्चा कौन है? अरे बीबी, साब ने हमको सब कहानी बताया तुम्हारा शादी हो गया था, बच्चा हो गया, ये सब क्या है? तु तु मुझे बच्चपन से जानती है लाजो दरसली उन्हीं का बच्चा है देखो बेटे, आप यहां से ऊपर जाओ, वहां आपके पापा इंविजार कर रहे होंगे, हम बाद में आगे हाँ ये लड़का बाबु साब का है? लड़का नहीं, लड़की, मैंने उसे लड़का बना दिया जिससे उन्हीं किसी बात का शक नहो, ये बच्चा उनकी पहली पत्नी का बच्चा है जिसे खिसमत में मेरी गोद में लाके डाल दिया और अब मैं ही उसकी मा भी हूँ तही हुआ हुआ जो वह चाहते थे लेकिन असले चुपाकर जो दुख उनोंने मुझे दिया है मैं भी उन्हें उसी दुख में डालके तमाशा देखूँगी देखूँगी एक मर्द और जो चाहता है वक्त आने पर क्या वही कुछ उसे भी दे सकते है पापा नमस्ते पापा कौन हो तुम आपका बेता आप ममी को और मुझे को क्यो चोड़कर चले गए थे पापा देखो मैं आपका पापा नहीं हूँ हाँ पापा वोकर आप जूट बोलते हैं ममी कहती है कि आप ही मेरे पापा है जूट कहा को ममी ने क्या जूट सत सिखा रहे उसे ठीक ही तो कह रहा है कोई इसकी पिता का नाम पूछेगा तो यह क्या कहेगा हुसी का जिसकी आउलाद है देखो इस तरह बच्चे के सामने मुझे जलीर मत करो तुम तो मुझे माफ भी कर चुकिया यह लो, तुम्हाई सिख्रेट वहीं रह गई थी अगर मैं जानता कि तुम किस बात के लिए माफ भी मांग रही हो तो मैं तुम्हारी चालाकी में नहीं फस्ता चालाकी और फरीब का खेल तो तुम ने खेला है मुझ से लेकिन मैं तुम्हारी पत्नी हूँ मेरे लिए अपने पती से कुछ भी छुपाना जुर्म है अब तो हम दोनों की भलाई इसी में है कि तुम इस बच्चे को स्वीकार कर लो और आदर्श पिता बन जाओ तार की बात खरी मेरा ही तो अच्छा है नहीं तो नहीं तो अगर तुम ने दुनिया से ये कहा कि ये बच्चा तुम्हेरी बीवी के पिछली जिंदगी की निशानी है तो मेरा तो कुछ नहीं सारी दुनिया की उंगलिया तुम ही पर उठेंगी इससे बेतर यही है कि तुम इसे अपनी पहली बीवी का बच्चा का हो मैं भी आदर्शमा कहलाओंगी देखो सब जानते हैं कि मेरी बेटी थी बेटा नहीं मंगर बंबई में कौन जानता है अच्छ उसका नम शेशी था ना ऐसा करेंगे इससे भी शेशी कहा करेंगे बेटी यहाओ क्या नाम है आपका? शेशी देखा कितना समझतार है यह कैसे मुमकिन है कि मैं इसे अपनी शेशी कहके सब लगों से मिलाता है क्यों नहीं क्या यह मकान लेने के लिए तुमने मेरी पती होने का नाटक नहीं किया था तो क्या आपनी बीवी की इज़ट बचाने के लिए तुम इसके पापा होने का नाटक नहीं कर सकते फिर यह तो बच्चा है थोड़ा सबी प्यार दोगे तो तुम्हारा होके रह जाएगा बेटी अपने पापा के पास बैठो मैं इनके लिए चाय बना के लाती हुँ दोहत दिलों से मेरे हाथ के चाय नहीं पी पापा, आप क्या सोच रहे हैं? यही के? यह सब क्या हो रहा है? देखो, तु मुझे पापा मत कहा करो, मैं तुम्हारा पापा नहीं हो हुम, मैं आपको कहूँगा, मैं आपको सो और कहूँगा पापा, पापा, में अच्छे पापा लुँ मुखोलो अच्छा बच्च अच पॉने नो यहीं बच गये नौ मुझे मुझे आफिस पहुंचना था कुछ मारी पापा बताया नहीं इतना वक्त हो गया वो शशे को नहलाने दुलाने में याद ही नहीं रहा लो उखलो हाँ आपके याद रहेगा यह खिलोना जो ले आई हो इससे फुरसत मिले तब ना नहीं बेटे पापा को देर हो रही है पहले उन्हें खाले में देंगे अच्छा क्या आप मैं इसका जूटा भी खाऊंगा अरे बच्चा ही तो है अगर आपके बेटी ऐसा करती तो जी जी श्याँ अरे किशन बाबो जरसुनिये तो इधर तो आईये मैं क्या कहूं किशन बाबू जब से तुम इस घर में आए हो मैं सुनता रहा, अरे अब तो सारा महले सुन रहा है क्या सुना है महलेवालो ने यही पहले सुना था कि तुम शादी शुदा हो, फिर पता चला कि यह बीवी का नातक था उसके बाद सुना कि इस बीवी से पहले भी बीवी थी जिसका स्वर्गवास हो गया है और आप सुना है कि पहली बीवी का बच्चा आ गया कहीं से आप कहना कह चाते हैं लालाजी यही किशन बाबू बहुत बड़े नातकार हो तुम अरे हर बाद अर्डर ग्राउंड यहां तक के चार साल तक बच्चे को भी अर्डर ड़ाउन रखा किसी पता तक नहीं चलने दिया अरे बाबू पताते तो जाओ और क्या या ओधनों गया गया और घर इन सब बात्तों का एक ही इलाज है किशिन और वो है खामोशी क्या जिस घर में मैं अपना बच्चा देखना चाहता तो वहां उसका बच्चा खेल रहा है और तू मुझे कह रहा है कि खामोश नहीं देखो वक्त कटो मौके से बच्चे को किसी होस्टल में दाखिल करवा देन लेकिन उस वक्त कल तो तो तुम्हें थोड़ा बहुत एड़िसका करना ही पड़ेगा और तुमाशा करने से तो तेरी ही बेजती होगी किशन, मेरी बेजती होगी, तू भी वही कह रहा है जो गोपि कहती है ये कभी नहीं हो सकता this is impossible आप कौन है आप कोन है थैर यह हम मुम्म में पुछते हैं मैं कोन हूँ जाके बोलो हम किशन कुमार शुकला जी के बेटे हैं मैं किशन कुमार जी का बेटा हूँ यूग एंचन, गुद मॉरिंग सर, गुद मॉरिंग क्या बत है, बहुत प्यारा बच्छा है आपका, तुम किसलिए है, सीना साब ने आपके पास ये फाइल बेजा है, ठीक है, तुम जाओ, ओके सर, गोपी, गोपी, आई, शाशी मेरा बेटा है, इस बात का धिंडोरा क्या बात है, अब आप ही इसके बाप है, मैं इसका कैसा बाप हूँ और ये मेरा कैसा बेटा है, इसे तुम अच्छी तरह जानती हो, जी हाँ, मुझसे बेटा कौन जानेगा, तो फिर घर की बात घर में रखो, इस बात की जादा पब्लिसरी करने की कोई जूरत नहीं है, स मुझ के देखते हो, जाए आसे, साशी, साशी बाबा, साशी बाबा, साशी बाबा को पकड लिया, लो दूद पिलो, नहीं मैं दूद नहीं पिना, अच्छे कोई बात नहीं, तुम वहां रख दो, मैं बाद में पिला दूदी, और ये कपड़े उठा लो प्लीज लाचो, आजाओ गंदा बच्चा, दूद काई को नहीं पिना, अरे, ये तो मेरी दूदी है, देखो ममी, ये मेरी दूदी गुम हो गए थी, कहा से आई, ये शशी को ढूंते ढूंते, रात में खुद कबट में आके छुप गई, सची ममी, देखो पापा आगे तुमारी, पपा द मेरी दूदी आपके कबट में आके चुप गई थी, किस नहीं दी तुमें, लाओ मुझे दो, मेरी दूदी है, मैं किस अरे, दो इधायर, मैं किस अरे, दो देखो नहीं, अरे, बच्चे को रुला के खुश हो गए, कभी बाप की नजर से भी देख लिया करो बच्चे को, नहीं, जो तुम चाहती है, वो कभी नहीं हो सकता, कैसे हो सकता है, किसी दूसरे के बच्चे को अपनाना बहुत मुश्किल है, यही कभी मैं तुम से चाहता था, और तुम घर छोड़ कर चली गए, जो तुम नहीं कर सकी, अब उसके लिए मुझे की मजबूर करती हो, मैं तुम्हारे बच्चे के वज़े से घर छोड़ के नहीं गई थी, घर छोड़ के गई थी तुम्हारे जूट और विश्वास घात की कारण, मैं सब समझता हूँ, सब जानता हूँ, और अब तुम्हे अच्छी तरह पहचान भी गया हूँ, अफसूस तो यह है कि तुम कुछ नहीं समझते, जरो इस पर दस्तकत कर दो, क्या है, शेशी के स्कूल का अद्मिशन फॉर्म, तुम ही कर दो, मैं क्यों करूँ, दस्तकत बाप का जुरूरी है, लो कर दो, मैं भी बेखती हूँ, श्री किष्ण कुमार, शुक्ला, कब तक नहीं अपनाओगे शेशी को, हलो, येस, भापी, हाँ हाँ है, बुलाता हूँ एक मिनित, किष्ण, गोपी का फोन है, एरे मैंने नहीं बात करनी, अरे, इमा बोल चीगा, कि तु है यहाँ, जा न अवीर, बात कर ले, न, हाँ, बोलो, क्या कर रहे हो, पी रहा हूँ, हाँ, मैं पी रहा हूँ, देखो, रात बहुत हो गई है, अच्छे यही है कि तुम घर चले आओ, नहीं मैं नहीं आओंगा, अरे मैंने कहा ना मैं नहीं आओंगा, क्यों, मैं कोई बच्चा हूँ जो इतनी दर तक बाहा नहीं रह सकता, किशन, शेशी और मैंने अभी तक तुम्हारे इंतजार में खाना नहीं खाया, तुम आओगे तो सब साथ खा लेंगे, मैं खाना भी निखाऊंगा, अरे भाई कब तक नहीं जाओगे, कल तो तुम्हारे घर में पार्टी है, मेरे घर में पार्टी, मा, क्या बात कर रहा है, किस पार्टी की बात कर रहा है तू? आरे शाशी के बात रहा है की, भाई तुमने ही तो इमीटेशन भेजा है, मैंने, कहा है बताव, तुम्हें नहीं मालू, आरे, ये देखो, मैं अज़ता है, मैं अज़ता है, मैं अज़ता है, मैं इसका फैसला कर भी रहा है, क्या बात रहा है, क्या हुआ, तुमने कहा था, तुम खाना खा क्या होगी, इस तुम्हें शाशी और मैं भाड में जाए शाशी और तुम्हारा खाना, मैं पुछता है, इसका मतलब क्या है? लगता है, तुमने हंगामा करने की खसंखा रखी, लेकिन मैं ज़वड़ा नहीं करना चाहती, मैं ने तुमसे पूछा, इसका मतलब क्या है, जवाब दे मुझे, ये इंडिटेशन काड है, जो तुम्हेरे तुमारे तुमारे दोस्तों को भीजा गया है, उन्हीं कल इन्वाइट क्या गया है, शशी की सालगिरा पर, कल हमारे बच्ची की सालगिरा है, उसे हमारा बच्चा मत कहो, इस सारे फसाद की जड़ तुम्हें प्यारा होगा, लेकिन मेरे लिव वो कुछ नहीं है, मैं उसे परदाश नहीं कर सकता, लेकिन तुमने यह कैसे सोचा, कि उसकी सालगिरा यहां बनाई जाएगी, मेरे घर में, मुझसे पूशे बगाएर मेरे नाम से तुमने मेरे दोस्तों को काट कैसे बिजा, मैं यह पार्टी नहीं होने दूँगा, हर्किस नहीं, इस वक्त तुम होश में नहीं हो, किशन, तुमने शराब पी रखी है, बेहतर यही है कि हम दोना कल सुभा बात करें, नहीं, अभी बात करनी है मुझे, मुझे अभी फैसला चाहिए, मैं कुछ नहीं सुनूँगा, मैं अभी फैसला करके ही रहूँगा, तो सुन लो मेरा फैसला, यह पार्टी होगी, जरूर होगी, इस घर पे अगर तुम्हारा अधिकार है, तुम मेरा भी है, जो अख तुम्हें हासिल है, मुझे भी है, रही तुम्हारे नाम से काद भीचने की बात, सुर्ब जा चुके हैं, लेकिन तुम चाहो, तो पार्टी में सब महवानों के सामने, शेशी को अपना बच्चा कहने से इंकार कर देना, तुम चाहो तो यह भी बता देना, कि यह सिर्फ तुम्हारी बीवी का बच्चा है, जिसे वो अपने माएके से अपने साथ लाई है, जो चाहो तो तुमाशा करो, यह तुम्हारी मर्जी है, तुम्हारा फैसला है, लेकिन मेरा फैसला यह है, कि कल शाम यह पार्टी जरूर फोगी, गोपी, किशन कहा है, ओपर कमरे में, बैठी शराब पी रहे है, ओ गाट, पर तुमने भी तहाद कर दी गोपी, इतना बड़ा फंक्शन राक लिया, और किशन को बताया तक नहीं, उन्हें पाद में समझाँगी, आप जाके उन्हें ले आए, सब उन्हें को पूछ रहे हैं, अच्छा, तुम फिकर मत करो कुपी, वो गए है तो उसे लेकर ही आएंगे, हाई ब्रदर, अरे क्या यहां मुच भाए बठे है, चलट, नहीं अजीत नहीं, अरे यह अच्छा लगता है, वहां सब महमाग को जो पूछे हैं, और तु यहां, मैं अपनी शकल नहीं दिखाना चाहता, क्यों, कौन सी कालिक लगी है, बी ब्रेव यार, जिंदगी में situation face करना ही तो मरदानगी है, चलो लिमिट, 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 मैं नहीं चलूँगा, यार, वहां मन नीचे सब को बोल का है, आपी लेके आता हूं, तु मेरी बेचती करवाएगा, चलो मेरा शेर वी, पुच, कमान, कमान, मेरे तु आड़ी साहब, बभु जी भी ऐसे ऐसे गुन है, कि अगर बयान करने लगूं तो सुबह हो जाएगी, बास बास लाला जी, हम तो इनके सिर्फ एक गुन के फैन है, और वो है इनकी आवाज, क्या बात है, अरे आपकी भाब ये गाएंगी, लेकिन जरा किशन को आने द सुना है किशन साहब, बाबी जी के गले में बड़ी मिठास है, हाँ बही किशन, हम बाबी जी का गाना जरूर सुनेंगे, ये कहीं तो भला मैं इंकार कर सकती हूँ, ये अपनी मर्जी के खुद मालिक है, कहने के लिए, मगर हम औरतें तो अपना मालिक अपने पती को मानती किशन बाबू, जनम दिन भी तो तुम्हारे बच्चे का है, हाँ यार, तू ही कह दे, हाँ, कह दो रहने कहें, कहो, कहो किशन, आज सब के सामने से स्विकार कर लीचे, आपी का तो है, लोग तेरे बिना मैं कुछ नहीं, मेरे बिना तू कुछ नहीं, तू ही कहो जी पिया मेरे संग को स्विकार किया मैने, स्विकार किया मैने स्विकार किया मैने, स्विकार किया मैने स्विकार किया मैं, अगलर किया कर देरी इसकार किया मुदक ये जी तू करण किया विकार किया मैने नी आपया दू कर देरे दूप दुनिया में लाया तु है जिसे, आजा लगा ले गले से, तरसाना इसको मेरे दिया, ये तो है तेरे घर का दिया, स्विकार गिया मैंने तेरे बिना मैं कुछ नहीं, मेरे बिना तु कुछ नहीं तुने जो चाहा हम से कभी, चाहत हमें तुम से वही जीवन की जंस जाविलो, हसते हुए अब तुम ही कहो स्विकार किया मैंने, स्विकार किया मैंने तेरे बिना मैं कुछ नहीं, मेरे बिना तु कुछ नहीं स्विकार किया मैंने, स्विकार किया मैंने क्या हूं? मुझे दूरी रहे तु देखिए, थोड़े देर के लिए बच्चे को मेरा ही समझ कर अपना लिचे मैं आ गया हूं बस, मुझे और साथ मत परकाओ अरे भाई क्या घुसर भुसर हो रही है कोई underground मामला क्या? क्या ओटी सीधी बाते करें आप लाला जी? ये वक्त है ऐसी बाते निकालने का? अजी मैं क्या जानू वक्त बेवक्त की बात? मैंने सोचा कि सब दफ्तर के साथ ही है तो सारा underground जानते ही होगे मैं कहता हूँ बंद करो ये बकवास कर दी अगोपी तुम ही शुरू करो किशन आईए अपने बच्चे से केक कटवाईये मैं कहता हूँ इसे मेरा बच्चा काय खर मुझे काली मत दो तभर किसका बच्चा है ये तुझे क्या हो गया किशन चोड़ दे मुझे जीद यही तमा ये कोई भी बाप नहीं जानता, सिर्फ मान ही जानती है कि इसके बच्चे के बाप कौन है तो बताओ, सबाओ, इस बच्चे को कहा से लाई हो और इसका अवसकी बाप कौन है इसके बाप तुम, तुम यह जूट है, जूट मुझसे शादी करने से पहले तुमने इस बच्चा को जनम दिया मेरे साथ महभबत का नाड़ किया और धोका देकर मुझसे शादी कर ली और अब दुनिया के सामने ढोंग कर रही हो कि यह बच्चा मेरा है महभबत का नाड़ तुम ने किया धोका देकर तुम ने शादी की मुझसे मुझे बता तक नहीं कि पहले भी तुम्हारी शादी हो चुकी थी तुम एक बच्चे के बाप थे जैसे मर्द किसी बच्चे वाली औरत से शादी नहीं करना चाहता वैसे वो सोचता कोई लड़की किसी बच्चे वाली मर्द से शादी नहीं करना चाहेगी और इसलिए तुम जैसे मर्द उसे धोका देते हैं तुम ये चाहती हो कि मैं मजबूर हो जाओ तुम्हें माफ करने पर तुम्हारी जित और मर्दी के सामने सर जुका दूं और ये बच्चे अपना लूं ये कभी नहीं होगा देस इंपोसिबल और मैं कहती हूं यही होगा तुम्हें मालना ही पड़ेगा इसलिए के तुम भी मुझसे यही चाहते थे अगर तुम मेरे बच्चे को स्विकार नहीं कर सकते तुम मुझसे यह उमीद क्यों की थी तुम तो पुरुष हो बल्वान हो अगर तुम में कुछ तेने की ताकत नहीं तुम मांगने की हिम्मत कैसे हूँ इसलिएके हम और तुम्हारी देवी चार दिवारी के बाहर कोई जगा नहीं और आपके लिए सारी दुनिया आपका घर है लेकिन गोपी इस दुनिया से बचा कर हम और दों को अपनी चार दिवारी में इसलिए ले आते हैं को उनकी हिफाज़त हो सके सुसैटी में उन्हें मा, बेन और बीवी का नाम मिले हमारे समाज में तो उन्हें देवी तक आ गया है हाँ सिर्फ त्याग की देवी जो चुप चाप अपने पती के इशारे पर ना चाहिए और अगर बराबरी का हाख मंगे तो सब के सामने उसे यूँ बे इश्जत किया जाए उसके सर से आचल खीचा जाए तुम इसी काबल हो, तुमने एक पती के विश्वास को तोड़ा है जिस बच्चे को तुम मेरे गले में डालना चाहती हो तुम्हारा पाप है, तुम चली जो यहासे, चली जो यहासे बुर्ण में किशन, क्या हो गया तुझी, बागल हो किया तु, बीबी पर हाथ उठादा है हाँ, पावल हो गया हुँ मैं इससे कहो कि अपने पाप को लेकर चली जाए यहासे यहासे पती हो गयाने के बाएद, तुम मर्दों को दो ही तु अधिकर मिलते, अवरत को मारने का, यह उसे घर सी निकालने का इसके सिवा तुम ते ही क्या सकते चोटे मालिक चोटे मालिक, यह सब मैं क्या देख और सुन रहा हूं चोटे मालिक अच्छा वह बिटिया तुम्हारा तार मुझे समय पर मिल गया और मैं आ गया ये आप क्या नेत कर रहे हैं छोटे मालिक शशी तो आपकी बिटिया है अपनी शशी आज उसका साल गिरा है और आप भूल गए मालिक लेकन वो तो जीब एकसेंट में नहीं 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 भ लेकिन छोटे मालिक अपनी शशी बिटिया है कहां शशी बिबीजी बिबीजी गजब हो गया है अपना शशी बाबा टर्रस में बंध हो गया है और अंदर से दर्वागा बंध कर दिया बिबीजी जल्दी आओ दर्वाजा खोलो बेटे शशी बेटे दर्वाजा खोलो शशी शशी बेटे रुक जाओ कुछ देखोंगा मैं शशी शशी रुक जाओ अपने पापा को मारूगाju तो मसा अपने पापा कर दोंग आपने पापा को माफ कर दो नहीं बेटे ने रिच्चा ओक सो आज़ो पापा तुम्हें पस नहीं आएंगी शेशी मैं आरे हूँ अपने बच्चे के पास हाँ मम्मी आप मेरे पजाजाओ हाँ सान काइज नहीं पसे पता हो हाँ कर दो हाँ ममेर ममेर कुशी हतते हाँ कि श northwestern पेशए intensely कडती तो कि अ बच्छाँ वाँ गोपे वाँ तुम मा ना होकर भी शची की मा बन कर दिखा दिया और तु जलापे और नफरत में अपने होश खो बैठा और इस बेवी पर हाथ उटा लिया पर गोपी तुमने भी मेरे यार की ऐसी प्रिक्षा ली कि ये तो क्या कोई भी फेल हो जाता फेल तु मैं हो गई जो आज तक इनको यकीन नहीं दिला सकी कि मैंने इनकी बच्ची की वज़े से इनका घर नहीं छोड़ा था मुझे माफ कर दो गोपी लीजे आपकी शशी मेरी नहीं तुम्हारी शशी है गोपी तुमने इसकी मां होने का अधिकार पा लिया अगर मैं इसके पिता होने का अधिकार ना पासका जो अपने पापा के पास आज मुझे मालुम हुआ कि मर्द बाप भी हो तो भी बड़ा कठोर होता है और औरत माना भी हो तो भी प्यार का सागर होती है तेरे बिला मैं कुछ नहीं मेरे बिला मैं कुछ नहीं तेरे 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 बिला मैं कुछ नहीं मेरे बिला मैं कुछ नहीं